हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का राधिका मैम के साथ आपके अपने परिवार EXAMPUR में हार्दिक स्वागत करता हूं। हमें EXAMPUR कलम से क्रांति। मैं आप लोगों के लिए ये जो इवेंट है डंका, ये मैम की मेहनत आप लोगों को दिखाने के लिए और ये बताने के लिए दुनिया को कि डॉक्टरी की तैयारी एक लाख, दस लाख, दो लाख, पांच लाख की फीस देने वाले ही नहीं करते हैं। जहां चाहा वहां रहा। एक वो एग्जाम्पल आप सब बचपन से पढ़ते हो, जो हमें सिखाया जाता है कि कोमल सी रस्सी चाह लेती है तो कठिन से कठिन, कठोर से कठोर चट्टान पर निशान बना देती है। हम आपको यही दिखाना चाहते थे कि आप गरीब घरों से हैं, किसान परिवारों से, आप लाख दो लाख नहीं दे सकते तो ये मत सोचिए कि आप डॉक्टरी या किसी चीज़ की तैयारी नहीं कर सकते। अगर आपके साथ अच्छे टीचर मौजूद हैं तो आप अपने घर पे बैठकर बिना किसी पैसे के क्लासेस यूट्यूब पर लेकर भी अच्छी तैयारी कर सकते हैं। लेकिन कौन कर सकता है? जिसके अंदर कुछ चाह होगी, जिसके अंदर कुछ करने की इच्छा शक्ति होगी। अन्यथा आप सब जानते हैं कि अमीरों के बच्चे भी होते हैं, खूब उन पे रुपए पैसे होते हैं, खूब कोचिंगों को देते हैं, लेकिन वो भी नहीं निकालते। कुछ बिना पैसों के निकाल देते हैं, कुछ बहुत पैसे वाले भी नहीं निकालते। तो अभी आप लोगों के सामने मैम परसों जो neet का पेपर हुआ है, उस पेपर की यहां पे कुछ झलकियां दिखाएंगी। उन झलकियों में क्या होगा कि मैम ने जो अपना कराया है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैम ने क्वेश्चन पढ़ाया और ये क्वेश्चन ये पेपर में आया और मैम ने जो पढ़ाया, तो यहां से आपको ये पता चलेगा कि लगभग नब्बे प्रश्न neet के पेपर में आए जो एमबीबीएस क्वालिफाइड, मतलब एमबीबीएस करने के लिए जो एग्जाम होता है, जैसे हमारे कंपटीशन के एग्जाम होते हैं, तो आपको इसमें पता चलेगा कि मैम की मेहनत, जैसे क्वेश्चन है यहां पर और आपके सामने क्वेश्चन आ गया, इस तरीके से मैम बताती चलेंगी। और ये ज्यादा पुराना नहीं है, ये दस सितंबर का है और परसों पेपर था, बारह सितंबर को पेपर था। दस सितंबर का एक क्वेश्चन और बारह सितंबर का पेपर। तो इससे ये पता चलता है कि अगर अच्छा टीचर आपके साथ है तो आप दुनिया में कुछ भी पा सकते हैं। इसलिए मैम ने डंके की चोट पर ये छोटी सी इवेंट रखी है। नब्बे प्रश्न आए थे बायोलॉजी में, जिनमें से सिक्सटी टू सेवेंटी तो मैम ने अभी निकाल दिए। थोड़ा और अपने कंटेंट में मैम खोजबीन करती तो दस बीस क्वेश्चन, मतलब नब्बे में से लगभग अस्सी पिचासी क्वेश्चन कराए हुए फ्री की क्लासेस से बिना किसी पैसे के। इस चीज को आप क्या कहोगे? नब्बे में से अगर अस्सी के करीब प्रश्न आपके फ्री की क्लासेस से पढ़ के आते हैं तो आप उसे क्या कहोगे? जादू ही कहोगे ना। तो आपके घर में, पड़ोस में अब ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चे होंगे, बहुत सी लड़कियों के पास, लड़कों के पास बायोलॉजी होगी ग्यारहवीं बारहवीं में, जो आगे जाके डॉक्टरी का या मेडिकल फील्ड में अपना भविष्य देख रहे होंगे। तो आपके लिए EXAMPUR बोर्ड एग्जाम्स पर रोज क्लास होती है।
जैसे मैम बायोलॉजी पढ़ाते वैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ आदि की भी फैकल्टीज है। ऐसा ही उन्होंने फंसाया, वो भी अपने लेकर आएँगे। सिर्फ बायोलॉजी में नहीं, फिजिक्स केमिस्ट्री में भी सेम टू सेम हम लोगों ने करके दिखाया है। तो अगले कुछ समय मैम आपको बताएँगी, बस आपको कुछ नहीं करना, मैम का हौसला बढ़ाना है। मैम दिखाएँगे क्वेश्चन, फिर दिखाएँगे अपना जादू, फिर दिखाएँगे क्वेश्चन, फिर दिखाएँगे जादू। ऐसे करते करते अब तुम फिर लास्ट में बताना कैसा है। ठीक है जी ma'am, continue.
Thank you so much sir. चलिए तो शानदार तरीके से सेशन में जुड़ जाइए। बहुत ही शानदार आप सभी का पेपर आया था। 360 मार्क्स टोटल पेपर होता है बायो का जो आपका सेक्शन आता है, ठीक है। तो पहले एक अच्छे विचार के साथ सर ने तो बहुत अच्छी अच्छी बातें पूरा मोटिवेट कर दिया कि भैया जो मेहनत करते हैं ना, जो कोशिश करते हैं और जिनकी मेहनत ईमानदारी से होती है वो जीवन में कभी हार नहीं सकते। मैंने हमेशा आपको बोला है, हर क्लास में मैं आपको बोलती आई हूँ कि जो मेहनत करते हैं उसकी कोशिश रंग लाती है। मुझे खुद यकीन नहीं हो रहा था कि भैया 90 में से 60 क्वेश्चन मेरी क्लास के, वो भी कोई 3-4 महीने पहले पढ़ाए वाले क्वेश्चन नहीं है, ये आपके एक महीने अगस्त, जून, अगस्त और आपका क्या बोलते हैं जुलाई, अगस्त और आप मान लीजिए सितंबर के 3 दिन लास्ट दिन 9, 10, 11 को हमने एक मॉक टेस्ट रखा था। सर ने ही हमें बोला था कि मॉक टेस्ट रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही मतलब बहुत ही मेहनत उस मॉक टेस्ट पे की थी। और उस मैंने हर एक मॉक टेस्ट में आपको 50 टू 52 क्वेश्चंस करवाए हैं। जिन जो भी बच्चों ने क्लास ली है neet की उन्हें पता होगा, 50 टू 52 क्वेश्चंस करवाए हैं और उन्हीं क्वेश्चन में से, उन्हीं क्वेश्चन में से आधे से ज्यादा पेपर तो वहीं से फंसा है 3 दिन की क्लास से। और जो मेरे साथ एक महीने पहले जुड़े होंगे बोर्ड चैनल पर बायोलॉजी के neet के क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, वहीं से बहुत सारे क्वेश्चन फंसे हैं। जो भी रिवीजन मैंने आपको करवाई है, 8 बजे की क्लास हो चाहे, चाहे वो 2 बजे की क्लास हो, 11 बजे की, सारे क्वेश्चन मेरी इन 3 क्लासेस में से आए हैं। बहुत मेहनत की है भैया neet के ऊपर। और जब भैया जब मैंने क्वेश्चंस देखे तो हूबहू क्वेश्चन देख के तो मतलब मजा ही आ गया क्वेश्चन देख के, ठीक है। तो एक अच्छे विचार के साथ मैं अपनी क्लास की शुभारंभ करूँगी कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चढ़ती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है, लेकिन उसकी मेहनत बर्बाद नहीं जाती। मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती, ठीक है। गिरती है, चढ़ती है, लेकिन चढ़ अपने लक्ष्य तक जरूर पहुँच जाती है। चाहे जितनी बार गिरे उतनी बार उठती है, उतनी बार चलती है और अपने लक्ष्य तक पहुँचती है। चलिए, तो जो पहला क्वेश्चन आपका neet का आया था और ये जो पेपर है, यहाँ पर तो मैंने आपको क्वेश्चंस टाइप करवाए हैं, लेकिन आपको जो neet का कंप्लीट पीडीएफ है आपको डिस्क्रिप्शन में लगा दिया जाएगा। आप उस लिंक को क्लिक करके डायरेक्ट अपनी पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, लेकिन क्लास के बाद मैं आपकी वो पीडीएफ अपलोड कर दूंगी। ये तो मैंने आपके क्वेश्चंस टाइप करवा लिए क्योंकि डायरेक्ट आपको दिखाई नहीं देता पेपर से, क्योंकि पीडीएफ होती, बच्चों के फोटो क्लिक किए गए पेपर हैं, तो इसीलिए मैं डायरेक्ट आपको वो पीडीएफ आपको अपलोड करवा दूंगी आपके डिस्क्रिप्शन में, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, चाहे आपके, आपके ये डिफेंस में क्लास चल रही है, आपके एसएससी में, जहां पर भी क्लासेस चल रही है, बोर्ड चैनल पे, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट बड़े ध्यान से देखेंगे क्या बोला था। हम भैया जल्दी से करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा ये उस तरीके से है कि आपको बताने के लिए कि 60 क्वेश्चन अपनी क्लास से फंसे थे विद PROOF के साथ। एक एक क्वेश्चन का मैं स्क्रीनशॉट और PROOF लेके आई हूं, कोई आपको हवाबाजी नहीं करूंगी कि इतने क्वेश्चन आए थे इतने क्वेश्चन नहीं, पूरे PROOF के साथ मैं आपको, मेरा पूरा एक डेढ़ दिन लगा है भैया स्क्रीनशॉट निकालने में, तो यहाँ शानदार तरीके से देखेंगे। ठीक है बेटा, चलिए बहुत बेहतरीन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए क्या कह रहा है, which of the following statement is not correct. आप में, आपको इनमें से वो स्टेटमेंट का चयन करना है जो सही नहीं है। आपको कुछ स्टेटमेंट दी गई है, pyramid of number in grassland ecosystem is upright, आपको गलत का चयन करना है। सेकंड ऑप्शन दे रखा है pyramid of biomass in sea is generally inverted. Third option दे रखा है pyramid of biomass in sea is generally upright. आपको यहाँ पर दिख रहा होगा भैया सी का बोला गया है जनरली इन्वर्टेड और अपराइट, दोनों स्टेटमेंट भैया एक ही के बारे में कह रखी है और दो अपोजिट स्टेटमेंट यहाँ पर कह रखी है। यही क्लास, यही मैंने आपको इसी चैप्टर का रिवीजन करवाया था और आपको मैंने बोला था कि पॉन्ड इकोसिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछता है। पॉन्ड इकोसिस्टम का जो पिरामिड होता है वो इन्वर्टेड होता है। मैंने आपको इस क्लास में समझाया था किस डेट की क्लास है, ये 9 सितंबर की क्लास है, मतलब 12 सितंबर को पेपर हुआ, 9 सितंबर की क्लास है। और यहाँ पर इन्वर्टेड पिरामिड आपको बना के भी दिखाया है। आपको हिंदी और इंग्लिश, आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसकी भैया दोनों में लिखा गया है। आप इसको पीडीएफ में जरूर देख लेना भैया, जिसको भी ये चेक करना है कि कहाँ से किस तरीके से आया है। ठीक है बेटा, चलिए तो ये आपका पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट आप सभी के सामने है। तो यहाँ पूरी लाइन में से यहाँ आया था कि भैया पॉन्ड का जो इकोसिस्टम होता है वो आपका इन्वर्टेड होता है। यहाँ पर एक्वेटिक इकोसिस्टम लिखा है, एक्वेटिक और आपके पॉन्ड में कोई डिफरेंस नहीं है भैया, दोनों ही जल हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका था, diadelphous statement are found in, diadelphous diadelphous stamens किसमें पाए जाते हैं, डाइएडल्फस। तो यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन यहाँ पर स्क्रीनशॉट में देखोगे तो बा-, 10 सितंबर का आपका स्क्रीनशॉट है। एक बार मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा आप सभी कि आप सभी को क्लियर दिखाई दे रहा है। एक बार सर बताइएगा, क्लियर दिखाई दे रहा है सभी को? स्क्रीनशॉट में बताइएगा क्लियर दिखाई दे रहा है?
क्लियर दिखाई दे रहा है आप सभी को, एक बार कमेंट जरूर करिएगा। भैया लीक नहीं हुआ है, ये हमारी क्लास में से लीक हो गया, मुझे लग रहा है उन्होंने हमारी क्लास देख ली थी। चलिए, लेकिन पेपर काफी पहले बन जाता है। चलिए यहाँ पर देखिए, दस सितंबर को मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था, ये मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन है और यहाँ से आपकी यहाँ से ये स्टेटमेंट पूछी है डाई एडल्फस, और यहीं पर मैंने मैचिंग दे रखा है डाई एडल्फस। ये स्क्रीनशॉट में मैंने आपको आंसर नहीं दे रखा है डायरेक्ट, लेकिन मैं मैच कर देती हूँ। डाई एडल्फस होता है पी में। अगर आप 10 सितंबर की क्लास में जाके देखोगे तो आपको क्लास में जब आप ये क्वेश्चन देखोगे, क्वेश्चन नंबर 29 डायरेक्ट निकाल के देख लेना, आंसर इस पूरे क्वेश्चन का भी मिल जाएगा और इस क्वेश्चन का भी मिल जाएगा। डाई एडल्फस पूछा है, मैच द फॉलोइंग में सेम क्वेश्चन वही है कि भैया मटर में एग्जाम्पल भी चेंज नहीं है, मटर दे रखा है मटर, वही डाई एडल्फस का मैच किया डायरेक्ट। और कब किया था हमने क्वेश्चन? 10 सितंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना किस प्रकार भैया सेम गया है। तो भैया क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है the term used for transfer of pollen grain from anther of one plant to the stigma of different plant which during pollination bring genetically different type of pollen grain to stigma is different, genetically different type। अगर आप इस स्टेटमेंट को देख लो और यही क्वेश्चन ये है, सेम ये क्वेश्चन यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देती हूँ, अगर ये जूम आपको दिखाई दिया तो बेहतरीन रहेगा, अगर आपको यहाँ पर दिखाई दिया थोड़ा सा जूम कर देती हूँ तो यहाँ पर क्वेश्चन को देखिए, थोड़ी सी स्टेटमेंट अलग है क्वेश्चन की, लेकिन क्वेश्चन एकदम वही फंसा है जो हमारा क्वेश्चन है बेटा, क्वेश्चन वही है जो हमारा एकदम फंसा है। देखिए type of pollination then that bring genetically, that bring genetically different type of pollen grain. ठीक है, यहाँ पर भी अगर आपने यहाँ पर स्टेटमेंट देखी हो तो इसी स्टेटमेंट में लिखा था कि भैया जेनेटिकली डिफरेंट टाइप किसमें भैया किस आ, किस प्रकार की पॉलिनेशन में जेनेटिकली डिफरेंट टाइप ऑफ आपका प्रोजेनी बनती है, ये आपका क्वेश्चन है। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी आंसर जीनोगैमी है। यही सेम क्वेश्चन मैंने 11 सितंबर को करवाया है और 12 सितंबर को आपका एग्जाम था। अभी तो मैं सिर्फ आपको 3 दिन का खेल बता रही हूँ कि भैया 3 दिन में अपने जो क्वेश्चन किए थे हमने सेम वही आए हैं। मुझे लग रहा है बोर्ड थोड़ा हैंग हो गया, चलिए ठीक हो गया। यहाँ पर देखिए सेम यहीं पर आपको स्टेटमेंट दिखाई देगी, इंग्लिश में भी देख लीजिए, हिंदी में भी, बाइलिंगुअल आपकी क्लासेस होती है। इसका भी आंसर जीनोगैमी ही होगा, इसका भी आंसर क्या होगा, जीनोगैमी होगा। सेम क्वेश्चन है, genetically different types of pollen grain to stigma, genetically different type of pollen grain to stigma of the plant. Same question 11 सितंबर को किया है, 12 सितंबर को पेपर। जिसने भी क्लास अटेंड की होगी मुझे लगता है ये क्वेश्चन तो किसी का गलत नहीं होगा। शानदार तरीके से एक बार कमेंट जरूर करिए सभी के सभी, है ना। चलिए तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए अब, क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए अब यहाँ पर आपका दे रखा है स्क्रीनशॉट।
यहाँ पर आपको मैच द फॉलोइंग करके दे रखा है कि अनसेचुरेटेड फैटी बॉन्ड किसमें होते हैं, न्यूक्लिक एसिड में कौन सा बॉन्ड होता है, आपके पॉलीसेकेराइड में कौन सा बॉन्ड होता है। सेम क्वेश्चन मैंने आपको 11 सितंबर को ही, 11 सितंबर को अगर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये क्वेश्चन याद रखना, मैं आपके स्क्रीनशॉट को जूम कर रही हूँ। क्वेश्चन चलिए यहाँ पर आपको बड़ा क्वेश्चन दिखाई दे गया, मतलब इसी को मैंने बड़ा कर दिया, इसी स्क्रीनशॉट को मैंने दूसरे पेज में बड़ा करके दिखा दिया जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी देखने में। 11 सितंबर का है, देख रहे हो आप सेम क्वेश्चन कि आपका कार्बोहाइड्रेट में कौन सा बॉन्ड होता है। कार्बोहाइड्रेट और पॉलीसेकेराइड एक ही होते हैं, ठीक है, इतना बेसिक आप सभी को क्लियर होगा, ठीक है। neet वाले बच्चों आप सभी, कार्बोहाइड्रेट और पॉलीसेकेराइड दोनों ही शुगर है। शुगर की बात है, क्वेश्चन आपका दे रखा है कि भैया आपके कार्बोहाइड्रेट में कौन सा बॉन्ड होता है, और यहाँ पर आंसर मैच कर रखा है ग्लाइकोजिडिक। यहाँ पर आंसर कौन सा टिक किया हुआ है, ग्लाइकोजिडिक। सेम वही क्वेश्चन पे आ जाइए जो आपके neet में पूछा, पूछा गया है कि भैया ग्लाइको पॉलीसेकेराइड में कौन सा बॉन्ड होता है, तो ग्लाइकोजिडिक। तो अभी सिर्फ भैया क्वेश्चन तो हमने यही किया, एक बार जरा मैच करके देखते हैं कि डी का थर्ड किसमें, सिर्फ एक ऑप्शन में डी का थर्ड दिया गया है। उसके अलावा भी मैंने जो आपको पूरा का पूरा अगर आप क्वेश्चन देखें तो हाइड्रोजन बॉन्ड किसमें, नाइट्रोजन बेसिस में, यहाँ पर मैंने लिखा है, अपने एक्सप्लेन आपको किया था उस दिन, जिस दिन अगर जिसने क्लास ली होगी उसको एक्सप्लेन भी किया था कि भैया आपका एमाइड ग्रुप है अमीनो एसिड का, आपके प्रोटीन में पेप्टाइड बॉन्ड होता है, न्यूक्लिक एसिड डीएनए में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड होता है और हाइड्रोजन बॉन्ड नाइट्रोजनस बेसिस के बीच में होता है। सेम यही क्वेश्चन बस मैच द फॉलोइंग की टर्म में आपके आपके neet के पेपर में आया है, ठीक है बेटा, कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। वहां पर मैच द फॉलोइंग है, यहाँ पर डायरेक्ट आपका क्वेश्चन वही ऑप्शंस के साथ, ऑप्शन भी अलग नहीं है, बस हमारा मैच द फॉलोइंग नहीं है, बाकी सारा अपना क्वेश्चन सेम है। और 11 सितंबर को करवाया गया क्वेश्चन है, मैं आपको मैच कर देती हूँ। थर्ड इसका आंसर सही होगा भैया, पॉलीसेकेराइड अपना किसके साथ मैच किया, ग्लाइकोजिडिक, न्यूक्लिक एसिड अपना फॉस्फोडाइस्टर, अनसेचुरेटेड, बस हमारा एक ये वाला ऑप्शन नहीं है, इसके अलावा आपके इस क्वेश्चन में सारे के सारे ऑप्शंस दे रखे हैं, तो बाकी आप सारे कर ही लेंगे भैया। अगर आपको तीन पता चल गया तो एक में क्या दिक्कत है, है ना। चलिए अब आज ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे, ये आपका भैया ये भी 28 अगस्त के पेपर का है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में से आपका ये क्वेश्चन आया, देख लो, और एग्जैक्ट क्वेश्चन है, मतलब बिल्कुल वर्डिंग्स भी चेंज नहीं है इस क्वेश्चन की। तो which of the following is the correct sequence of steps in PCR? Polymerase chain reaction जो होती है आपकी, पॉलीमरेज श्रृंखला अभिक्रिया जो आपकी होती है, जिसको हिंदी में बोला जाता है। क्वेश्चन देखेंगे भैया, स्क्रीनशॉट में देखिए, अगर आपको स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहा है शानदार तरीके से देखिए कि भैया correct sequence annealing, denaturation, extension. Second option दे रखा है डीनेचुरेशन, एनीलिंग और extension, denaturation, extension, annealing. Fourth option दे रखा है एक्सटेंशन, डीनेचुरेशन और एनीलिंग।
आप सभी ने अगर पीसीआर पढ़ी होगी तो आपने पढ़ा होगा पॉलीमरेज चेन रिएक्शन का पहला स्टेप क्या होता है, डीनेचुरेशन, सेकंड एनीलिंग, थर्ड होता है आपका एक्सटेंशन। यही क्वेश्चन मैंने आपको 28 अगस्त को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रैक्टिस में करवाया था, एज इट इज क्वेश्चन, बस ऑप्शन ऊपर नीचे कर दिए भैया आपके पेपर ने, एग्जामिनर ने, बाकी आंसर सारा सेम है। जो हमारा भैया जो हमने प्रैक्टिस किया था उसमें ऑप्शन नंबर फोर्थ है डीनेचुरेशन, एनीलिंग, एक्सटेंशन, और आपका यहाँ पर आपके neet के पेपर में जो ऑप्शन होगा वो आपका सेकंड ऑप्शन होगा। कौन सा ऑप्शन होगा? सेकंड ऑप्शन होगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। तो देख लो भैया तैयारी बहुत मजबूत है, ठीक है। मेन देखिए हमारा मकसद यही था शुरुआत से जब हमने क्लास शुरू की थी कि आपकी neet की जो कोचिंग होती है, जो आपका एमबीबीएस, डॉक्टर, बीडीएस की जो तैयारी करते हैं, नर्सिंग की भी जो करते हैं, लाख लाख रुपया दे के करते हैं, ठीक है। हमने आपसे वादा किया था कि बेस्ट देंगे आपको, एक भी पैसा आपको खर्च नहीं करना है, बस घर में बैठ के मैंने हमेशा बोला रेगुलर एकदम डिसिप्लिन के साथ क्लासेस देखी, और जिसने मेरी क्लासेस देखी होंगी मैं पक्का श्योरिटी के साथ बोलती हूँ, अगर तीन दिन भी देख ली होगी ना बेटा तो 300 मार्क्स, 360 मार्क्स का पेपर था, 300 मार्क्स आपके आराम से आ गए होंगे, आराम से 300 मार्क्स, ठीक है बेटा। चलिए, और फिर भैया कुछ गलती की होगी तो फिर वो आपके जिम्मे है भैया। चलिए अब आपका जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है एक बार इसको पढ़ेंगे, ठीक है बेटा, इसको बड़े ध्यान से पढ़ेंगे आप सभी। एक बार कमेंट कर दीजिए, मेरा 600 नंबर बने। देखिए बच्चे भी कमेंट कर रहे हैं कि 600 नंबर भैया इनके बने। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए, which of the following are not secondary metabolite. आपसे क्वेश्चन नंबर सिक्स ने बोला है निम्नलिखित में से कौन सा सेकेंडरी मेटाबोलाइट नहीं है। और सेम क्वेश्चन हमने 10 सितंबर के मॉक टेस्ट में किया, 10 सितंबर के मॉक टेस्ट में किया कि ये सारे के सारे आपके क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Which of the following secondary metabolite is an alkaloid. ये आपका सेम क्वेश्चन और ऑप्शन वही दे रखा है, जितने भी यहाँ पर आपको ऑप्शन में दे रखे हैं सारे के सारे क्या हैं, सेकेंडरी मेटाबोलाइट। क्वेश्चन में आपसे पूछा इनमें से कौन सा एल्कलॉइड है, ये मैंने आपको क्वेश्चन दिया था मॉक टेस्ट में।
ठीक है बेटा, आपका आंसर इसका विन ब्लास्टिन था। इसका मतलब क्या है, ये सारे के सारे सेकेंडरी मेटाबोलाइट है। जिसने मेरे साथ ये क्वेश्चन किया होगा उसको ये तो पता होगा ना कि सेकेंडरी मेटाबोलाइट कौन सा दे रखा है इस क्वेश्चन में से, और जो नहीं होगा उस पर टिक मार्क करना है। जैसे कि आप सभी को सेम ऑप्शन भी सेम है, रबर दे रखा है, रबर को काट दो भैया, सेकेंडरी मेटाबोलाइट तो दे ही रखे, विन ब्लास्टिन है, विन ब्लास्टिन को काट दो। और आपको इस क्वेश्चन को बताते समय मैंने कहा था कि आपका जो मॉर्फिन और कोडीन होता है, आप सभी ने कमेंट भी किया था कि भैया मॉर्फिन भी मैम सेकेंडरी मेटाबोलाइट होता है, तो भैया सेम यहाँ पर मॉर्फिन भी दे रखा है, ये मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था ये क्वेश्चन करवाते वक्त, चाहे वीडियो में देख लीजिएगा। इसको भी काट दो, बचा सिर्फ एक ऑप्शन थर्ड, तो यही हमारा इसका क्या है, सही उत्तर है। सेम क्वेश्चन 10 सितंबर को किया है हमने, बड़े ध्यान से देख लीजिएगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में, ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन, और 9 सितंबर को हमने किया है, 9 सितंबर को, 12 सितंबर को भैया हमारा पेपर था, देख लो। The plant hormone use to destroy weed in a field. जो वीड होते हैं, वीड क्या होता है, अनवांटेड प्लांट्स को वीड कहा जाता है। तो यहां पर आपके हार्मोन के ऑप्शन दे रखे हैं। सेम क्वेश्चन 9 सितंबर को मैच द फॉलोइंग की टर्म्स में मैंने आपको करवाया है। यहां पर मैंने टू फोर डी का ऑप्शन दे रखा है, टू फोर डी, और इसके साथ मैंने यहां पर मैच कर रखा है हर्बीसाइड। क्या मैच कर रखा है, हर्बीसाइड, ठीक है। हर्बीसाइड वो होते हैं, साइड मतलब जो किल करते हैं, हर्बीसाइड तो आप सभी को पता है, इंसेक्टिसाइड, हर्बीसाइड यूज किए जाते हैं किल करने के लिए, जो आपके वीड्स वगैरह होते हैं, इसकी डेफिनेशन ही यही है। सेम आपका मैच कर रखा है और सेम आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। हर्बीसाइड के ऊपर मार्क किया है टू फोर डी, और आपके वीड्स को डिस्ट्रॉय करने वाले को भी तो हर्बीसाइड ही बोलते हैं, कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है इस क्वेश्चन में, ठीक है बेटा। अगर मैंने बनाया होता ना तो मैं अपनी ही स्टेटमेंट डालती, लेकिन अब मैंने तो बनाया नहीं था, तो थोड़ी बहुत स्टेटमेंट तो अलग हो सकती है, ये तो आप सभी मानते हैं, लेकिन क्वेश्चन एग्जैक्टली सिमिलर ऑप्शंस के साथ, ठीक है बेटा। तो आपका जो सही उत्तर होगा इसका fourth option is the right answer, two four D, और यहां पर हमने मैच भी किया है टू फोर डी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट्थ देखिए, यहाँ का स्क्रीनशॉट आपका नेक्स्ट पेज पे होगा, ये देखिए शानदार तरीके से मैंने आपको पूरा बेहतर तरीके से दिया है कि भैया चेक कर लो आप चाहे। The first stable product of CO2 fixation in sorghum. सबसे पहले अगर जिस बच्चे ने पढ़ा नहीं होगा उसको तो यही नहीं पता होगा कि सॉर्गम सी थ्री प्लांट है, ये सी फोर। यही आपको रिवीजन जब मैंने करवाया था 3 सितंबर को, जब मैंने इस चैप्टर का रिवीजन करवाया था, अगर आपको ध्यान होगा 3 सितंबर को जब मैंने इस चैप्टर का आपको रिवीजन करवाया था, मैंने कहा था, मैंने आपको ये टेबल दिया था और बोला था इसको लर्न कर लेना, और यहाँ पर येलो येलो अगर आपको दिख रहा है तो देख लो, मैंने यहाँ पर बोला था कि भैया ये एग्जाम्पल जरूर याद कर लेना, और ये सी फोर प्लांट का सॉर्गम यहाँ पर दे रखा है, सी फोर प्लांट का सॉर्गम को भी मैंने यहाँ पर मार्क कर रखा है और मैंने बोला है कि इसको याद कर लेना। ये देखिए मार्क किया गया है, वही क्वेश्चन में आपका एग्जाम्पल आया है, ऐसा नहीं कि कोई और सी फोर प्लांट उठा के दे दिया है, है तो बहुत सारे सी फोर प्लांट, लेकिन जो हमने पढ़ा है आया वहीं से। ये मैं आपको बताने की कोशिश कर रही हूँ। पूरा सॉर्गम 3 सितंबर को ही रिवाइज किया।
सेम यहाँ पर मैंने आपको सी फोर चक्र भी बना के दिया था। ये तो मैं आपको थ्योरी में बता रही हूँ कि मैंने आपको थ्योरी में बताया था। आपका इसका एक क्वेश्चन भी है, मैंने 11 सितंबर को आपको सी फोर का एक क्वेश्चन भी करवाया था, सेम यही क्वेश्चन, और उसमें भी बताया था कि सी फोर का जो फिक्सेशन, देखिए 11 सितंबर देख लो, चाहे आप, आपको चाहे लगे यहाँ पर देख लो 11 सितंबर और 12 सितंबर को अपना पेपर था। ये गर्व की बात है, ये बहुत गर्व की बात है कि 60 के 60 क्वेश्चन अपनी क्लास में से आए हैं। आप मेरे को निकाल के दिखा दो कि कहीं और का यूट्यूब में कोई क्लास लेता और उसके एकदम 60 क्वेश्चन फंसे हो, विद स्क्रीनशॉट चाहिए मुझे, विद PROOF है एकदम, ठीक है। तो विद PROOF के साथ दिखा रही हूँ, इसलिए थोड़ा सा समय लगेगा, ठीक है। तो शानदार तरीके से थोड़ा सा धैर्य रखेंगे, लेकिन आपको एक कॉन्फिडेंस जरूर आएगा जिसने क्लास ली है, उसको अपने ऊपर एक कॉन्फिडेंस आएगा, उसको ये विश्वास आएगा कि अच्छा ठीक है, फायदा हुआ है हमें यहाँ से, ठीक है। चलिए, और यहाँ पर देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड सेम मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर आप यहाँ पर देख ले मेरी राइटिंग में 3 सितंबर को मैंने आपको ये रिवाइज करवाया है, 12 को पेपर था, 11 का भी स्क्रीनशॉट डाला है मैंने, 11 को भी सेम क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था, अगर आपको ध्यान हो 11 को। और ये क्वेश्चन मैंने आपके प्रैक्टिस टेस्ट में भी दिया था, अगर आप यहाँ पर देखें तो ये क्वेश्चन ज्यादा अलग नहीं है। इसमें पूछा है विच पेयर इज रॉन्ग, तो भैया इसमें से रॉन्ग स्टेटमेंट आपकी ये ए वाली है, जो आपका मेज का प्लांट है ये सी फोर प्लांट होता है, सेम यही क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस किया होगा आपने तो आपसे क्वेश्चन हो ही नहीं सकता ये गलत। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे। यहाँ पर क्वेश्चन है कि टिपिकल एंजियोस्पर्म का जो एम्ब्रियो सैक भ्रूण कोश होता है उसमें कितनी क्या कंडीशन होती है थैली में। तो यहाँ पर दे रखा है 8 nucleate 7 celled 7 nucleate 8 same. यहाँ पर देखिए क्वेश्चन ये है, यहाँ पर मेरा स्क्रीनशॉट देखिए जो मैंने आपको 11 सितंबर को करवाया। देखिए 11 सितंबर को मैंने आपकी क्लास ली थी, ध्यान से दिखाई दे रहा है आप सभी को, 11 सितंबर को ये मैंने आपकी क्लास ली थी और यहाँ पर सेम यही क्वेश्चन करवाया कि polygonum type of embryo sac typical female gametophyte, embryo sac is gametophyte है ना भैया, सभी को पता ही। कंडीशन देख लो, वही ऑप्शंस दे रखे हैं, वही आंसर है 7 सेल्ड और 8 न्यूक्लिएट। देख लीजिए एकदम टैली हो रहा है भैया आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 42 निकाल के देख लेना चाहे आप, 11 सितंबर को करवाया गया क्वेश्चन है, सेम यही आंसर आएगा भैया, 7 सेल्ड 8 न्यूक्लिएट। हमने इस तरफ सेल लिखा है, उसने उस तरफ लिख दिया, क्या अंतर है क्वेश्चन में? बिल्कुल अंतर नहीं है क्वेश्चन में। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर टेंथ पे, ठीक है, इतने सारे क्वेश्चन है कि मैं आपको क्या बताऊं। अब यहाँ आ जाइए क्वेश्चन नंबर टेंथ में, यहाँ पर पूछा है कि सेल्विनिया में किस प्रकार के स्पोर्स बनते हैं। Two kinds of spore, Genera like Selaginella and Salvinia produce two kind of spore, such plant are known as. दो प्रकार के स्पोर्स बनाते हैं, इनको क्या बोला जाता है?
हेट्रोस्पोरस, हेट्रोसोरस, होमोसोरस या होमोस्पोरस, ये आपको ऑप्शन दे रखे हैं। सेम क्वेश्चन मैंने आपको 11 सितंबर को करवाया, 11 सितंबर बार बार आ रहा है ना नाम, 11 सितंबर से ही बहुत सारे क्वेश्चन आए आपने, यहीं पर मैंने आपको लिखवाया था सेलेजिनीला, देख लीजिए सेम एग्जाम्पल, सेलेविनिया नहीं है वैसे, सिर्फ सेलेजिनीला। अगर आपको सेलेजिनीला का भी पता चल जाए तब भी तो आंसर आ जाएगा ना भैया। तो सेलेजिनीला का मैंने आगे लिखा भी है और स्पेशली बोला भी था क्लास में कि जो जो मैं इस क्लास में बोलूंगी सिर्फ अगर वो भी, भी करके चले जाओगे तो 300 मार्क्स 360 में से आ जाएंगे और 300 स्कोर बहुत अच्छा स्कोर होता है, बहुत बढ़िया स्कोर, ठीक है। तो यहाँ देखिए सेलेजिनीला हेट्रोस्पोरस लिखा गया है सेम स्क्रीनशॉट में, यहाँ पर मैंने शायद आगे भी दिया हुआ आपको, सेलेजिनीला हेट्रोस्पोरस लिखा गया है, मैंने यहाँ पर यही क्वेश्चन में आपको एक्सप्लेनेशन में लिखा है और यही क्वेश्चन में आपका आंसर भी क्या होगा, हेट्रोस्पोरस होगा। सेम क्वेश्चन 11 सितंबर का क्वेश्चन है भैया, मतलब मजे लगा दिए आपके neet ने तो। In the equation of GP, GPP minus R is equal to NPP, ये क्वेश्चन है जिसमें बोला है gross primary productivity minus respiratory, वैसे आर पूछा गया आपसे कि आर क्या दर्शाता है, आर क्या निरूपित करता है, ये आपसे पूछा गया है क्वेश्चन में। देखिए हिंदी इंग्लिश में मैं अभी सिर्फ एक में ही पढ़ रही हूँ क्योंकि इतना समय नहीं है हमारे पास कि मैं इंग्लिश हिंदी दोनों में अगर पढ़ूंगी तो भैया रात यहीं पर हो जाएगी और पूरी एक्सप्लेनेशन भी नहीं दे रही हूँ। तो आप डायरेक्ट आंसर को मार्क कीजिए और ये चेक कीजिए कि कितना हमारा सिमिलर है जो हमने किया था, ठीक है। जो बोर्ड वाले बच्चे हैं जिन्होंने डेली क्लास ली है वो एकदम शानदार तरीके से देख लो, ठीक है। वही क्वेश्चन है जो आप सभी ने क्लास में किए थे। चलिए अब, अब आ जाइए इसके नेक्स्ट पेज पे। ये आपका स्क्रीनशॉट है, ये भी मैंने आपको 3 सितंबर को रिवाइज करवाया था 8 बजे वाली क्लास में। बोला था कि भैया ये आपका, मैंने आपको एक चार्ट दिया था, इसमें मैंने बोला था कि यहाँ से आपका ये ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, देखिए यहाँ पर पूरा आपको डिफाइन करके लिख रखा है gross primary productivity, net primary productivity, और मैंने बोला था कि ये जो आर होता है ये लॉस हो जाता है यहाँ से, जिसको रेस्पिरेटरी लॉस बोलते हैं। ये कंप्लीट यहीं से आया 3 सितंबर की क्लास से, ठीक है। और अब ये सारे रिवीजन वाली क्लासेस हैं, सारी की सारी रिवीजन वाली क्लासेस। जीपीपी माइनस सेम आपका स्टेटमेंट बन जाएगा जीपीपी माइनस आर, यही वहां पर लिखा गया है, और आर यहाँ पर रेस्पिरेटरी लॉसेस, यही मैंने आपको अगर आप स्क्रीनशॉट में देखें तो R is your respiratory loss, same question exactly similar. Question number eleventh देखिए, शानदार तरीके से मैच करना है आपको, यहाँ पर आपको मैच दे रखा है। अगर आप इस क्वेश्चन को मेरे स्क्रीनशॉट में देखें तो यहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेनेशन, एक्चुअली मैंने स्क्रीनशॉट पहले ही ले लिया ये दिखाने के लिए कि मैंने जो आपको एक्सप्लेन किया गया सेम दस सितंबर को हमने ये क्वेश्चन किया और बारह सितंबर को पेपर में आया। आपका जो फिलोजन होता है और कॉर्क कैम्बियम होता है, ये डिवाइड करके कॉर्क बनाता है बाहर की साइड, जिसको फिल्म भी बोला जाता है। सेम आपसे क्या क्वेश्चन पूछा है कि भैया कॉर्क कैम्बियम को क्या बोला जाता है, सेम यही क्वेश्चन पूछा है। कॉर्क कैम्बियम किसके साथ मार्क करोगे, फिल्म के साथ यहाँ पर आप मार्क करोगे। जरा यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है, पूरा देख लेते हैं। कॉर्क फिल्म के साथ कॉर्क, सिंपल फिल्म के साथ कॉर्क कैम्बियम फिलोजन बोला जाता है। सेकेंडरी कॉर्टेक्स को फिलोडर्म बोला जाता है। तो यही अगर आप मार्क करोगे इस क्वेश्चन में तो कॉर्क कैम्बियम को फिलोजन, ठीक है, और कॉर्क को आप क्या बोलते हो फिल्म, सेकेंडरी कॉर्टेक्स को फिलोडर्म। भैया बी और सी तो हमारे क्वेश्चन में ही है, अभी एक्सप्लेन किया हमने 10 सितंबर को। भैया क्या मार्क कर दोगे, बी का क्या आ रहा है, बी का आ रहा है भैया आपका फर्स्ट, बी का आ रहा है आपका फर्स्ट, और आपका सी का क्या है, सी का फोर्थ, मतलब आपका थर्ड ऑप्शन डायरेक्ट आप मैच कर दो, अगर आपने किया होगा तो एकदम आपको रिवाइज होगा ये क्वेश्चन। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हमारा आ चुका है। इसमें आपसे यहीं पर देखिए, अगर आप यहाँ पर देखो तो मैंने यहाँ पर आपको ऑरेंज पेन से मार्क करके भी बताया था। अगर आप इस स्क्रीनशॉट में देखो तो ये आपका स्क्रीनशॉट तीन सितंबर का, तीन सितंबर का नहीं है, अट्ठाईस अगस्त का है शायद, यहाँ पर कट गया है वो आपका, यहाँ पर मुझे लगता है वो कट गया है नीचे की साइड, ये शायद अट्ठाईस अगस्त का क्वेश्चन है। तीन सितंबर को तो हमने ऑर्गेनिज्म और पॉपुलेशन रिवाइज किया था, अट्ठाईस अगस्त का ये क्वेश्चन है, ठीक है। ये मैंने आपको एक्सप्लेन करते वक्त मैंने आपको बताया था कि इस पेज में से दो क्वेश्चन बनते हैं, एक बनता है इलेक्ट्रोफोरेसिस के सिद्धांत से, दूसरा क्वेश्चन आपसे जो पूछा जाएगा, और मैंने इसको अलग कलर से भी मार्क किया था कि याद कर लेना, ऑरेंज कलर के बैंड दिखाई देते हैं जब हम इसको यूवी एक्सपोज्ड करते हैं, ये बोला था मैंने आपको। और सेम क्वेश्चन, और यही आपको मार्क मैंने बोला क्या था आपको, यहाँ पर मार्क करके मैंने आपको लिखा हुआ है और आपके पास एकदम स्क्रीनशॉट है, और क्लास भी जाके देख लेना अगर मैंने ना बोला हो। और यही आपसे क्वेश्चन में पूछा है, ब्राइट ऑरेंज बैंड, कलर मैंने चेंज करके पेन का आपको दिखाया था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आ जाओ शानदार तरीके से। ये भी एकदम एग्जैक्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर मैंने मैच द फॉलोइंग दे रखा है और यहाँ पर आपको सिंपल इस तरीके से ऑप्शन दे दिए और आपके पांच सितंबर का क्वेश्चन है, पांच सितंबर का, ठीक है। पांच सितंबर मतलब पेपर से पांच दिन पहले, नहीं छह, छह सात दिन पहले, छह सात दिन पहले बस। Which stage of meiotic prophase show terminalization of chiasmata? बोला इसमें से वो कौन सी फेज है जिसमें टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्माटा होता है। सेम यही क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, देखिए आपका यहाँ पर दे रखा है टर्मिनलाइजेशन, टर्मिनलाइज पूरा स्टेटमेंट है वैसे ये टर्मिनलाइजेशन ऑफ कियाज्माटा। तो टर्मिनलाइजेशन कौन से ऑप्शन से मार्क किया गया है, डाइकाइनेसिस से। भैया ऑप्शन में है क्या डाइकाइनेसिस? बिल्कुल है भैया, क्योंकि सेम क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर हमने सभी को सबके साथ मैच करके पूरा क्वेश्चन यहाँ पर दिया है मैच द फॉलोइंग में।
और यहाँ पर आपको सिंपल एक स्टेटमेंट में टर्मिनलाइजेशन दे रखा है, यहाँ पर ध्यान से देख लो, ठीक है। ये पूरी अगर स्टेटमेंट देखी जाए तो ये पूरी स्टेटमेंट है वैसे तो, ठीक है बेटा। चलिए अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 14 पे, या अगर आप पूरा स्क्रीनशॉट में देखना है पूरी स्क्रीन पे तो पूरी स्क्रीन पे देख लो। डायकाइनेसिस टर्मिनलाइजेशन, यही आपका क्वेश्चन में पूछा गया है कि टर्मिनलाइजेशन किस स्टेज पे होती है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 14 में। क्वेश्चन नंबर 14 को देखिए। हाँ बेटा, क्वेश्चन का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में, जो neet का पेपर है एज इट इज आपको डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगी। मैंने यहाँ पर आपको टाइप करके क्वेश्चन दिए क्योंकि वो पेपर सिर्फ मेरे पास अभी इंग्लिश का ही अवेलेबल हुआ है। सिर्फ इंग्लिश का neet का question paper मैं आपको अभी दे सकती हूँ, हिंदी का मैं कुछ दिनों बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे अपलोड करवा दूंगी, ठीक है। फिलहाल के लिए इंग्लिश में ही है मेरे पास पेपर, ठीक है, कुछ दिनों बाद हिंदी में भी करवा दूंगी। देखिए यहाँ पर which of the following statement is incorrect बोला गया, इनमें से वो कौन सी स्टेटमेंट है जो गलत है। ये आपकी स्टेट क्वेश्चन दे रखा है। यहीं पर हमने आपके क्लास में मैंने आपको पीडीएफ समेत मैंने आपको पूरा लर्न करवाया था क्लास में। अगर जो भी बच्चा क्लास में होगा, मैंने बोला था इसको लर्न करना, ये पूछा जा सकता है, मुझे इस पे डाउट हो रहा है इस क्वेश्चन पे। सेम यही चीज आपकी पूछी है, मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिया उस दिन का, किस दिन का है भैया, ये आपके तेरह अगस्त का रिव्यू, सॉरी थर्टी, सॉरी तेरह नहीं, थर्टी फर्स्ट अगस्त की क्लास का ये हमारा रिवीजन है। ये चैप्टर हमारे सारे, ये मत सोचिएगा कि सिलेबस करवाया तो कहीं ना कहीं तो फंसेगा ही, ये सारे वो टॉपिक हैं, वो लाइंस मैंने उठा के लेके आई थी जो आपको रिवीजन में करवाना था, क्योंकि बहुत बच्चे हमारे साथ बहुत लेट जुड़े थे। तो मैंने आपकी एक महीने में पूरी क्लास इलेवेंथ की, पूरी क्लास ट्वेल्थ की रिवीजन करवाई थी मेन मेन टॉपिक्स के साथ, और उन टॉपिक्स में से भी पूरे चैप्टर में से भी मैंने कुछ ही टॉपिक्स उठाए थे, सारे टॉपिक भी नहीं, उन्हीं टॉपिक में से क्वेश्चन फंसे हैं। ये आप अपना लक मान लो या हमारी मेहनत, ये वैसे तो लक वक्त तो मैं नहीं मानूंगी, ये हमारी मेहनत है। आपकी जो शिद्दत रही है पूरी क्लास में और मेरी जो मेहनत रही है, ये उसका परिणाम है, मुझे इतना लगता है, ठीक है। कभी-कभी तो अपनी मेहनत पे बोल देना चाहिए ना कि हाँ भैया चलिए, कि हमने हाँ मेहनत की है। चलिए यहाँ पर देखिए, सेम यहाँ पर आपका पूरा डिफरेंस मैंने दे रखा है, मैं आपको पूरा स्टेटमेंट दिखाती हूँ कि ऐसा भी नहीं है कि आपको इसमें मिलेगा नहीं, पूरा का पूरा स्टेटमेंट मैं आपको, मैंने तो वैसे दो आपको स्क्रीनशॉट यहाँ पर दे दिए, लेकिन एक भी देती तो काम चल जाता, पर स्टिल मैंने आपको दे दिए, ठीक है। मेरी हमेशा आदत रही है कि आपको क्वेश्चन के साथ भी ढेर सारा कंटेंट मैं दूं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, फोटो मेरे सर के पीछे छुप गया है, तो अगर आप देखें तो यहाँ पर लिखा है फोटो सिस्टम वन एंड टू, तो यहाँ पर लिख रखा है only photo system one is involve in cyclic photophosphorylation. मैंने आपको ये रिवीजन में दिया था, करवाया था क्लास में रिवाइज, और बोला था ये जो, ये मैं आपको दोनों के दोनों जो आपको बॉक्स दे रही हूँ उसको लर्न जरूर कर लेना।
Both photosystem one and two are involve in non cyclic. तो सेम आपका क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट गलत है। पहले ही अगर आपने ये पढ़ा होगा, मेरी क्लास अगर आपने देखी होगी, तो पहले ही ऑप्शन पे आप मार्क कर दोगे कि साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में सिर्फ एक फोटोसिस्टम होता है, बोथ नहीं होते, बोथ आपके नॉन साइक्लिक में होते हैं, जो हमने अभी यहाँ पर स्टेटमेंट को देखा। ठीक है बेटा, अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में। ये डायरेक्ट अपना क्वेश्चन फंसा है, अगर आप देखोगे डायरेक्ट मैच द फॉलोइंग, बल्कि ये मैंने आपको दो बार ये क्वेश्चन करवाया था, अगर मैं आपको बताऊं तो 9 सितंबर को भी मैंने आपका ये क्वेश्चन करवाया है और आपका 5 सितंबर को भी मैंने आपका ये क्वेश्चन करवाया है। थोड़ी सी लैंग्वेज चेंज है, अगर आपने दोनों दिन में से कोई भी दिन क्लास लिया है तो आप इसका आंसर दे सकते हो। S phase, G two, quiescent phase, G one phase को आपको मार्क करना है कि इन फेजेस में होता क्या है। सेम क्वेश्चन यहाँ पर हमारे स्क्रीनशॉट में देखिए, अगर आपको शानदार तरीके से अगर यहाँ पर स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहा है, देखिए सेम यहाँ पर ऑप्शंस भी एकदम भैया, मतलब आपका एकदम लिखा भी एकदम सेम है, मैच द फॉलोइंग आपका डिट्टो आपका क्वेश्चन है और यहाँ पर लिखा गया है G one phase, S phase, G two phase और मेटाफेज। ठीक है, बस आपका मेटाफेज नहीं है आपकी नीट केस में, बाकी सब सेम है अगर आप देखें तो, बाकी सारा पूरा क्वेश्चन एकदम सेम है। इसको छोटा करना पड़ेगा थोड़ा सा, इसका हैंग हो जाता है भैया ये बोर्ड, तो पेशेंस रखिएगा आप सभी। चलिए चलिए ये क्वेश्चन है, देखिए एस फेज, जी टू और जी वन फेज सेम, बस ये क्यूसेंट स्टेज आपका दे रखा है जो आपका एक एक्स्ट्रा पॉइंट दे रखा है, लेकिन ये भी मैंने आपको क्यूसेंट का भी क्वेश्चन करवा रखा है। अगर आप देखें तो 5 सितंबर को, अगर आप इस क्वेश्चन को पढ़ोगे ना बाद में मैं आपको इसकी पीडीएफ दे दूंगी, क्यूसेंट स्टेज करके मैंने यहाँ पर दे रखा है आपको 5 सितंबर को क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन कि भैया आपके जो जीवन, आपका जो क्यूसेंट स्टेज है जी नॉट, वो आपके जीवन फेज के बाद आ जाता है, जो इनएक्टिव स्टेज होता है। सेम आपका इस क्वेश्चन में तो एकदम ही डायरेक्ट क्वेश्चन है, मैं क्या ही बताऊं, इसमें आप डायरेक्ट देख के ही आंसर बता दोगे। ठीक है कि एस फेज का क्या होगा, मैं तब भी आपके एक बार मार्क कर देती हूँ। एस फेज में आपका डीएनए रेप्लिकेशन होता है, ध्यान रखना, और आपका क्यूसेंट स्टेज एक इनएक्टिव स्टेज है। जी टू फेज में आपका कुछ प्रोटीन्स की सिंथेसिस होती है और आपका जो जी वन फेज है, it is interval between the end of mitosis and initiation of your S phase और डीएनए रेप्लिकेशन आप कह सकते हो, मतलब मार्क कर सकते हो आप थर्ड से और जी टू को फर्स्ट से। तो भैया ए को कहाँ मार्क किया आपने फोर्थ, और आपने कहाँ मार्क किया भैया बी को किया फर्स्ट से, मतलब fourth option is a right answer. अब आ जाइए भैया अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। एक्चुअली वो पूरा इतना बड़ा क्वेश्चन है तो आपका स्क्रीनशॉट अगर मैं उसी पेज में डालती तो वो बहुत ही छोटा हो जाता, आपको दिखाई नहीं देता, इसलिए मैंने अलग पेज में दिया। अब आ जाइए इस क्वेश्चन नंबर 17 पे।
भैया ये आपका प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है 2018 का। ये जो क्वेश्चन आपका अभी 2021 में पूछा है ना, ये 2018 में भी आया था। और मैंने अपनी 11 बजे की क्लास में जब आपको मैं इस चैप्टर का मैंने रिवीजन करवाया, इस चैप्टर को मैंने आपको दो बार रिवाइज करवाया, अगर आपको ध्यान हो, अगर आपने क्लासेस ली हो ढंग से तो। एक सितंबर को मैंने आपका इसका रिवीजन करवाया था, एक सितंबर को, और उसमें मैंने आपको ये स्क्रीनशॉट उस क्लास में भी दिया था आपकी एनसीईआरटी का, और बोला था कि भैया प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में neet में अगर आप देखो, यहाँ पर अगर आपको शानदार तरीके से दिखाई दे रहा है, यहाँ पर दिखाती हूँ आपको फुल पेज में, यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन neet 2018 का ये क्वेश्चन है, मैं ये भी लिख देती हूँ। और ये क्वेश्चन क्या था, मैंने आपको क्लास में बोला था कि भैया पुनीत स्क्वायर के ऊपर क्वेश्चन था। उस क्वेश्चन में जो 2018 में पूछा गया था वो क्वेश्चन इस प्रकार था कि एक ब्रिटिश साइंटिस्ट है जिसने एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दी है, ठीक है, उस ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन को क्या कहा जाता है, ये क्वेश्चन था। तो उसको पुनीत बोला जाता है भैया, पुनीत स्क्वायर बोला जाता है। सेम क्वेश्चन आपका इस साल भी पूछा है 2021 में कि भैया जो आपके मेंडल ने जब क्रॉस की थी उसका जो रिजल्ट प्रोजेनी निकाली थी उसको किसमें रिप्रेजेंट किया था। और मैंने आपको बोला था ये पूछा जाएगा, इसको अच्छे से करके जाना, इस बार 2021 में पूरे चांसेस हैं, क्योंकि 2018 में क्वेश्चन आया था उसके बाद क्वेश्चन नहीं आया था। तो मैंने आपको बोला था इसको जरूर करके जाना, स्टार भी लगाया था इस क्वेश्चन के ऊपर कि पूछा जाएगा, और वैज्ञानिक का नाम भी जरूर याद रखना, ये भी पूछ सकता है। वैज्ञानिक का नाम तो नहीं पूछा उसने, लेकिन ये पूछा है कि भैया उस स्क्वायर को बोला क्या जाता है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, पुनीत स्क्वायर होगा भैया। शानदार तरीके से भैया ये भी मैच हो गया अपना। एक सितंबर को मैंने आपको ये करवाया था भैया, अभी तो सत्रह ही हुए हैं, साठ क्वेश्चन है भैया। चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए। Which one of the following is an example of hormone releasing IUDs? देखिए ये क्वेश्चन मैंने आपका करवाया, डिट्टो यही क्वेश्चन मैंने आपको 18 अगस्त को करवाया था जब आपकी मैंने क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाई थी। क्वेश्चन पढ़िए यहाँ पर, एन आईयूडी इज, यहाँ पर क्वेश्चन मैंने आपको दिया है कि भैया आईयूडी, भैया यहीं पर है ना क्वेश्चन, आपको दिखाई दे रहा है या इसको जूम कर देती हूँ, क्वेश्चन देख लो यहाँ पर neet का। अब आपको यहाँ पर अपना क्वेश्चन दिखाती हूँ जो हमने किया था। देखिए एन आईयूडी इज, इसमें से कौन सी आईयूडी है, और क्वेश्चन है विच वन ऑफ द, और क्वेश्चन आपका क्या है, which one of the following is an example of hormone releasing IUD. आपको यहाँ पर भी ऑप्शन दे रखा है और सेम ऑप्शन में आपको यहाँ पर भी दे रखा है। अगर आप ध्यान से देखो ऑप्शन में भी फर्क नहीं है। Copper T is the right answer. यहाँ पर भी कॉपर टी पे मार्क किया, यहाँ पर भी कॉपर टी पे मार्क करो क्योंकि सेम ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज है, ठीक है बेटा, लेकिन सेम क्वेश्चन है बेटा, सेम एकदम बिल्कुल शानदार क्वेश्चन आपका।
अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 19 पे। 19वां क्वेश्चन है भैया आपका। आपका कोड अलग हो सकता है, कोड आप सभी का अलग आया होगा, किसी का कुछ कुछ कोड आया उसके हिसाब से क्वेश्चन आगे पीछे हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन यही है। आप सभी जरूर अपने neet के पेपर से इसको टैली कर लीजिए कि आपका कौन सा क्वेश्चन कहाँ पर है, ठीक है, वो आपको ढूंढना पड़ेगा। देखिए अब क्वेश्चन नंबर 19 देखिए यहाँ पर, complete the flow chart on central dogma. ये क्वेश्चन भैया आपका मैंने आपको रिवाइज करवाया था ये चैप्टर, अगर आपको ध्यान हो 8 बजे वाली क्लास में, और बोला था कि भैया इसको कर लेना, ये फ्रांसिस क्रिक का सेंट्रल डोगमा बहुत इंपॉर्टेंट है और कोई पुराना क्वेश्चन नहीं है। अभी जस्ट हमने जो जो चैप्टर एक शॉट में हमने ये रिवाइज किया था, 1.5 घंटे की क्लास ली थी, एक शॉट में पूरा का पूरा चैप्टर रिवाइज किया था, उसमें से कुछ ही क्वेश्चंस मैंने आपको 5 क्वेश्चंस दिए थे, उसमें से आपका सेंट्रल डोगमा आपको दिया था कि भैया ये क्वेश्चन पूछा जाएगा और पूछा गया है बेटा। पहला क्या होता है सेंट्रल डोगमा के हिसाब से, देख लो यहाँ पर लिखा भी है मैंने, ट्रांसक्रिप्शन जिसको अनुलेखन, ट्रांसलेशन रूपांतरण, और सबसे पहले भैया आपका, उसके बाद आपका क्या, उसके बाद प्रोटीन बन जाता है। तो देख लो क्या होगा, ट्रांसक्रिप्शन सबसे पहले तो रेप्लिकेशन होगा यहाँ पर डीएनए का, उसके बाद ट्रांसक्रिप्शन होगा, देख लो कौन सा आंसर हो जाएगा, डायरेक्ट मार्क कर दीजिएगा आपका लास्ट ऑप्शन नंबर फोर्थ, एकदम डायरेक्ट स्टेटमेंट से भैया क्वेश्चन आया। इसका आपका क्वेश्चन भी करवाया है मैंने आपको, ये तो अभी सिर्फ आपका स्टेटमेंट दे रखा, दे रखा है जो रिवीजन में करवाया था, ये क्वेश्चन भी करवाया था अगर आपको ध्यान हो तो। क्वेश्चन वो बहुत पहले करवाया था, इसलिए भैया वो क्लास मेरे को ढूंढनी पड़ती, लेकिन इसलिए मैंने डायरेक्ट आपको अभी जस्ट अभी का रिवीजन का क्लास दे दी, ठीक है बेटा। चलिए उसी का स्क्रीनशॉट मैंने दे दिया भैया, बहुत मेहनत लगती है स्क्रीनशॉट में, एक एक क्लास को ढूंढ के। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर 19, चलिए यही वाला क्वेश्चन आपको हिंदी में दे रखा है। क्वेश्चन नंबर 20 देखिए, succus entericus is referred to as chyme, pancreatic juice, intestinal juice और गैस्ट्रिक जूस। बताइए succus entericus is referred to as, बताइए भैया। देखिए ये आपका सेम यहाँ पर स्क्रीनशॉट मैंने दिया है और ये क्लास भी आपकी ज्यादा पुरानी नहीं है, ठीक है, ये भी आपकी अभी की करवाई हुई है क्लास मैंने, और क्वेश्चन मैं आपका दे रखा है, क्वेश्चन पढ़ लो भैया, मेरा क्वेश्चन पढ़ लो और इसका neet का क्वेश्चन पढ़ लो। Crypts of Lieberkühn are found in between villi, they secrete, और आंसर मैंने यहाँ पर मार्क कर रखा है सक्सेस एंटेरिकस। आपका विलाई कहाँ होती है? इंटेस्टाइन में, रसांकुर आप सभी को पता होगा इंटेस्टाइन में होती है। क्या सिक्रीट करती है? सक्सेस एंटेरिकस। सक्सेस एंटेरिकस को सिक्रीट करती है आपके इंटेस्टाइन में, तो इंटेस्टाइनल जूस है, सेम क्वेश्चन वही दे रखा है। सेम आपका थोड़ा सा वर्ड्स को चेंज कर रहा है कि succus entericus is referred to as, तो इंटेस्टाइनल जूस, थोड़ा सा क्वेश्चन की स्टेटमेंट को अलग कर दिया है, बाकी क्वेश्चन एग्जैक्टली सेम है।
उसने बोला है जो विलाय होती है वो क्या सिक्रीट, विलाय जो क्रिप्ट्स ऑफ लेबरखन है क्या सिक्रीट करता है जो विलाय में होती है, ठीक है, मतलब इंटेस्टाइन में होती है, तो इंटेस्टाइन में तो इंटेस्टाइनल जूस ही सिक्रीट करेगी। सेम क्वेश्चन है, बहुत शानदार भैया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। यहाँ पर मैंने आपको डायग्राम से भी समझाया था और यहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेन जब किया था इसमें भी बताया था कि सक्सेस एंट्रिकस को इंटेस्टाइनल जूस भी कहते हैं और ये आपकी एंजाइम्स की ट्रिक है, ये भी बताया था। देख लो यहाँ पर PROOF के साथ स्क्रीनशॉट एकदम एक्सप्लेन भी किया था क्वेश्चन के साथ मैंने आपको, और यहाँ पर लिखा भी गया है कि इंटेस्टाइनल जूस है। अगर आपको राइटिंग समझ में आ रही हो तो बहुत ही शानदार है। फिर चलिए अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। ये भी क्वेश्चन मैंने हाल ही में आपका ट्वेंटी, शायद ट्वेंटी फोर या ट्वेंटी, मेरे को अब यहाँ पर नीचे कट चुका है तो मुझे ध्यान नहीं है किस डेट को करवाया था, लेकिन अगस्त की रिवीजन है। अगस्त में मैंने आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाई थी। देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मैंने आपको प्रैक्टिस करवाया था टॉपिक वाइज, तब मैंने आपको ये क्वेश्चन दिया था और सेम क्वेश्चन है, एग्जैक्टली सिमिलर क्वेश्चन। एक तो वैल्यूज भी चेंज नहीं क्योंकि वैल्यूज तो फिक्स ही होती हैं। चलिए तो देख लेते हैं भैया एक बार क्वेश्चन को। यहाँ पर मैंने लिखा है which of the following is correct. यहाँ पर दे रखा है कि भैया बताओ कि आपका कितना प्रेशर होता है, कितना पार्शियल प्रेशर होता है। कहाँ कहाँ पर बोला है the partial pressure of oxygen and carbon dioxide at alveoli में बताओ, जल्दी से बताओ। उसने बोला है कि भैया ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर बताओ और कार्बन डाइऑक्साइड का पार्शियल पार्शियल प्रेशर बताओ, कहाँ पर, एल्वियोलाई में। सेम यहाँ पर मैंने आपको क्वेश्चन दे रखा है, आपकी एल्वियोलाई कूपिका में कितना पार्शियल प्रेशर होता है और इसका आंसर हो जाएगा आपका एक सौ चार। ये थर्ड ऑप्शन आपका हो जाएगा। मतलब यहाँ पर मैंने मार्क तो नहीं किया होगा क्योंकि स्क्रीनशॉट मैंने उस समय नहीं लिया है, तो आप देख लेंगे सेम आपकी वैल्यू सेम है एक सौ चार और सेम आपका एक सौ चार, बस यहाँ पर पैंतालीस और यहाँ पर चालीस, इतना रेंज में डिफरेंस आता है, चालीस टू पैंतालीस प्रेशर में डिफरेंस होता है। ठीक है बेटा, तो सेकंड ऑप्शन को मार्क कर लो, सेम आपका ऑप्शन भी सेम है बेटा, देख लो। और ये भी फर्स्ट ऑप्शन एकदम एग्जैक्टली सिमिलर है, एक सौ उनसठ एक सौ उनसठ बिल्कुल अलग नहीं है। बल्कि आपके neet ने तो भैया यूनिट भी नहीं डाली, अपने अपन ने तो यूनिट भी डाली है। भैया आप बोल सकते हो कि भैया तुमने गलत दे रखा है, तुम भैया इस पे केस ठोक सकते हो neet के ऊपर कि तुमने यहाँ पर यूनिट नहीं दिया, यूनिट देनी चाहिए थी, और हमने यूनिट समेत क्वेश्चन किया है, देख लो। चलिए क्वेश्चन देखिए, इक्कीस क्वेश्चन अभी तक इक्कीस क्वेश्चन आपके, आपके एकदम एग्जैक्टली हमारे आए हैं। अभी आगे साठ क्वेश्चन हैं ऐसे, सिक्सटी क्वेश्चन तो मैं आज लेके आई हूँ और इतना समय नहीं था कि भैया नब्बे पूरे क्वेश्चन करवा सकूं, लेकिन साठ तो करवाऊंगी आपको कंप्लीट। देख लो अब शानदार तरीके से। अब आ जाइए यहाँ पर देख लो, पूरा एक्सप्लेन किया है, थोड़ा सा बड़ा स्क्रीनशॉट मैंने आपको दे दिया जिससे आपको दिखाई दे जाए। अब आ जाइए भैया नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये मैंने डायरेक्ट आपको पेपर का ही दे दिया है क्योंकि उस पेपर में इसका क्लियर था, एकदम एकदम क्लियर था, ये मेरे को साफ साफ दिखाई दे रहा था इसलिए दे दिया। पर आप एक बार बताना कि आपको दिखाई दे रहा है कि इसका स्क्रीनशॉट जो मैंने यहाँ पर आपको लगा हुआ है।
एक बार जल्दी से बताओ, ये आपके neet के पेपर का क्वेश्चन मैंने डायरेक्ट ही वहां से उठा के डाल दिया था क्योंकि ये मेरे को क्लियर दिखाई दे रहा था उस पेपर में, इसलिए डाल दिया था। चलिए जल्दी से बताओ। और सेम हमारा क्वेश्चन यहाँ पर देख लो, कुछ एक वर्ड में भी चेंज नहीं है ये क्वेश्चन में। और अभी करवाया हुआ आपका 11 सितंबर का क्वेश्चन है ये। अरे भैया हिल जा, अभी करवाया हुआ क्वेश्चन प्रैक्टिस है आपका, देख लो माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर का। और देख लो भैया क्वेश्चन एस्परजिलस नाइगर दे रखा है, अपने क्वेश्चन में देखो एस्परजिलस नाइगर का है, एक स्टेटमेंट भी अलग नहीं है इस क्वेश्चन की। एज it is question है, एज it is आप बोलो, एकदम छपा छपा है कि हमारी क्वेश्चन, हमारी क्लास में से क्वेश्चन उठा के दे दिया। Aspergillus niger, Aspergillus niger, Acetobacter aceti, Acetobacter aceti, बिल्कुल एग्जाम्पल चेंज नहीं किया उसने एक भी। Clostridium, Clostridium, Lactobacillus, Lactobacillus, mark कर लो भैया, हमारा आंसर तो बी आया था, तुम्हारा भी देख लेते हैं, तुम्हारा भी बी आया, क्या बात है। चलिए एस्परजिलस निगर पे किस पे मार्क किया हमने, सिट्रिक एसिड पे, बहुत बढ़िया। क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम ब्यूटारिक एसिड से मार्क किया गया है, बहुत शानदार, सही किया भैया। एसीटो जिस भी बच्चे का पेपर है उसने सही किया। एसीटोबैक्टर एसिटी एसिटिक एसिड से मार्क किया गया है और लैक्टोबैसिलस का लैक्टिक एसिड। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। मतलब अपना कौन सा क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी आ, सेम है। चलिए अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब आ जाइए शानदार तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 23 है ये अब आपका। Which of the following is not an application of PCR? देखिए मैंने आपको पीसीआर 11 सितंबर को मैंने आपको पीसीआर के दो क्वेश्चंस करवाए थे, ठीक है बेटा। और उन्हीं क्वेश्चन में से आपके, आपकी इस बार neet ने क्या किया, आपने neet ने, आपने एक क्वेश्चन पहले भी देखा था अभी पीसीआर का, जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन था एकदम अभी देखा था कि पहले सबसे पहले स्टेप कौन सा होता है, डीनेचुरेशन, एनीलिंग, उसके बाद एक्सटेंशन। वही क्वेश्चन पीसीआर के ऊपर सेम, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। एक और क्वेश्चन सेम ही पेपर में दे दिया। मुझे नहीं पता किस, किसने इस, किस बंदे ने आपका ये neet का पेपर बनाया जिसने एक ही टॉपिक को दो बार दे दिया। पीसीआर के ऊपर एक और क्वेश्चन आपका, एक और क्वेश्चन, और हमने ये किया गया क्वेश्चन। अगर आप इस मैच द फॉलोइंग को देखोगे तो इस मैच द फॉलोइंग में मैंने आपको मैच करवा के दे रखा है कि इसकी एप्लीकेशन क्या है। अगर आप देखोगे पीडीएफ में देख लीजिएगा। और ये आपका एकदम मार्क कर दो भैया, क्या इसका प्रोटीन की आइसोलेशन में कोई काम नहीं होता। यहाँ पर मैंने मार्क किया है PCR amplification of nucleic acid करता है, जो आपका थर्ड ऑप्शन है। तो भैया मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस भी होगा, एम्प्लीफिकेशन करोगे डायग्नोसिस भी तो कर सकते हो, और आप जीन की म्यूटेशन भी देख सकते हो, उसके लिए भी आप करते ही इसीलिए पीसीआर को कि ज़्यादा क्वांटिटी में आपको न्यूक्लिक एसिड मिल जाए जिससे आप अच्छे से डिटेक्ट कर सको उसके डीएनए और आरएनए को। सेम वही क्वेश्चन है भैया, बिल्कुल अलग नहीं है क्वेश्चन। ये आपको बड़ा सा स्क्रीनशॉट दे दिया, इसको देख लीजिएगा आप, एग्जैक्टली सिमिलर। अब आ गया आपका एक और क्वेश्चन, मतलब तीन क्वेश्चन पीसीआर के लगातार आपके इस बार के neet के पेपर में पूछे हैं। बहुत ही प्यार कर दिए भैया, बहुत ही प्यार हो गया आपके neet के पेपर को पीसीआर से।
और मैंने अगर आपको ध्यान हो तो जब कोविड था ना तब भी मैंने आपको आरटीपीसीआर समझाया था। उस समय मैंने आपको बोला था कि इस बार का जो नीट का पेपर आएगा वो पक्का आपको पीसीआर से क्वेश्चन पूछेगा ही उठा के, क्योंकि कोविड में बहुत आरटीपीसीआर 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 चला है, तो वो पक्का पूछने वाला है कि पीसीआर क्या होता है। और उसने पूछा भी है, उसने एप्लीकेशन भी पूछी है, उसने प्रोसीजर भी पूछा है कि भैया क्या स्टेप्स होते हैं, और उसने ये भी पूछा है कि भैया अगर उसके पहला स्टेप नहीं होगा तो कौन सा नेक्स्ट स्टेप नहीं होगा। देखिए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा क्या बोल रही हूं मैं। During the process of gene amplification using PCR, if very high temperature is not maintained in the beginning, then which of the following step of PCR? तो मैंने आपको इस क्वेश्चन में समझाया था और ये क्वेश्चन मैंने आपको 11 को ही करवाया है। 11 अगर आप देखें तो मैंने ये क्वेश्चन आपको 11 सितंबर को करवाया, चेक कर लेना जाके। इस डायग्राम में मैंने आपको पूरा समझाया था कि पहला स्टेप जो होता है वो आप जिसमें टेम्परेचर दिया जाता है, सेम क्वेश्चन जो आपका लिख रखा है वही बताया था, नाइन सेम आपका डायग्राम के साथ, और क्वेश्चन में भी आपको यहाँ पर लिखा है 97 डिग्री सेल्सियस दिया जाता है, उसके बाद ये डीनेचर करता है, अलग अलग होता है। अगर आपका टेम्परेचर नहीं दिया जाएगा तो जो आपका पहला स्टेप होता है वही नहीं होगा। सेम क्वेश्चन जो मैंने आपको समझाया था, अगर आप इस क्लास को उठा के देख लोगे ना तो आपको एग्जैक्टली सिमिलर मिल जाएगा। ठीक है बेटा, कभी-कभी मैं आपको जब जो एक्सप्लेन करती हूँ ना और बोलती हूँ कि भैया ये लिख लेना, वही क्वेश्चन बता देता है आपको, एकदम एग्जैक्ट दे देता है। ठीक है, चलिए तो पत, ये आपको पूरा कंप्लीट मैंने दे दिया है, आप देख लीजिएगा। ठीक है, अब आ जाए क्वेश्चन नंबर 20। अच्छा ये 28 अगस्त का क्वेश्चन है, कोई नहीं, आप देख लीजिए फिलहाल। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 25 पे। देखिए आपका यहाँ पर दे रखा है कि आपको ई क्या रिप्रेजेंट करता है, ई क्या दर्शाता है। The base of geometrical logarithm, the base of number logarithm या the base of exponential logarithm. Same यही आपका मैंने कब करवाया था आपको, सेम यही मैंने आपको करवाया था, कब करवाया था भैया, 17 अगस्त को करवाया था। 17 अगस्त को ये चैप्टर मैंने आपको ऑर्गेनिज्म और पॉपुलेशन को रिवाइज करवाया था, तब करवाया था। हिंदी में भी करवाया था, इंग्लिश में भी। तो अगर हिंदी वाले बच्चों को लग रहा है कि भैया हमारे पे ध्यान नहीं दिया गया तो ऐसी बात नहीं है। अभी जल्दी जल्दी में एक ही लैंग्वेज में बोल रही हूँ तो आप परेशान मत होइएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों का तभी मैंने स्क्रीनशॉट यहाँ पर दिया है कि आपको पता लग सके कि देखो यहाँ पर मैंने बताया भी था कि भैया ई आपका लॉग होता है, ध्यान रखना बेस। अगर आप इसको चेंज करोगे तो लॉग में ये 2.303 होता है। अगर आपको ध्यान हो तो ये मैंने बोला था, और बोला था ये स्टेट, ये वाला फॉर्मूला हमेशा आपसे पूछता है, ये भी मैंने बोला था, इसको स्टार लगा के जरूर लिख लेना कॉपी में, अगर क्लास देखोगे तो बोला था कि इस क्लास ये वाला जो स्टेटमेंट है ये हमेशा पूछता है, और आपको रिवाइज भी करवाया और यहाँ पर, यहाँ पर मार्क भी किया था साइड में लिख के कि भैया ई को नोट कर लेना, आपका ये जो ई है ये आपका बेस ऑफ नेचुरल लॉगरिथम होता है, the base of natural logarithm, एकदम स्टेटमेंट दे रखा है आपका फोर्थ ऑप्शन।
एकदम स्टेटमेंट दे रखा है। अगर आप फोर्थ ऑप्शन को देखो तो देख लो, प्राकृतिक लघु गण को हिंदी में बोला जाता है। फोर्थ को मार्क कर लो भैया, बहुत ही इजी क्वेश्चन, बहुत ही शानदार पेपर भैया। अब तो मुझे लग रहा है मेरे को ही दे देना चाहिए था पेपर आपका neet का। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 देखिए। In spite of interspecific competition in nature, which mechanism the competing species might have evolved for the survival? और अगर आप देखोगे 10 अगस्त को मैंने आपको ये रिवाइज, 10 अगस्त बेटा एक महीने की बात है, कोई ज्यादा नहीं हुए, एक महीना भी पूरा नहीं हुआ इस चैप्टर को रिवाइज करते हुए। 12 सितंबर को पेपर था, देख लो अगस्त को करवाया आपका ये क्वेश्चन 10 अगस्त को। देखिए यहाँ पर लिखा है रिसोर्स पार्टीशनिंग। अभी फिलहाल आपको देखिए ये मैंने आपको पूरा, अभी मैं अगर पूरा, अ, पढ़ूँगी लाइन तो समय लगेगा, अभी आप सिर्फ स्क्रीनशॉट ही देख लो इसका। ये मैंने आपको 3 स्क्रीनशॉट दिए हैं और ये तीनों की तीनों स्क्रीनशॉट एक ही क्लास के हैं। और आपका जो क्वेश्चन में जो स्टेटमेंट दे रखी है ना बेटा, वही स्टेटमेंट आप अगर इस स्क्रीनशॉट को पढ़ोगे तो पहले स्क्रीनशॉट में इंटर स्पेसिफिक, ये, ये जो पेजेस थे ना ये लगातार पेज थे। अगर आप क्लास को देखोगे तो ये आपकी पहली स्लाइड थी, ये आपकी दूसरी स्लाइड थी और ये आपकी तीसरी स्लाइड थी। तो पहली स्लाइड में मैंने आपको इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन बताया था और बोला था दो स्पीसीज के बीच में होता है। फिर बोला था कि ये कंपटीशन दो तरीकों से कम होता है, एक कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन और एक कॉम्पिटिटिव को एग्जिस्टेंस। यहीं पर थर्ड पेज पे मैंने बताया था कि भैया आपका ये जो को एग्जिस्टेंस में रिसोर्स पार्टीशनिंग होती है ना, इसके कारण आपका इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन क्या होता है, कम होता है। मतलब ये एक तरीका होता है, एक मैकेनिज्म होता है इनका। तो आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन आपका सही एकदम उत्तर हो जाएगा, resource partitioning is the right answer. ठीक है बेटा, याद है भैया, जिसको याद है वो तो यस मैम कह रहा है, है ना, करवाया था ना भैया। ये पूरा एकदम स्क्रीनशॉट से आया है, पूरा क्वेश्चन अगर आप पढ़ोगे तो जो मैंने आपको थ्योरी में स्टेटमेंट दी है वही थ्योरी यहाँ पर लिखी हुई है क्वेश्चन में। ठीक है, तो सेकंड को मार्क कर लो एकदम शानदार तरीके से। कहाँ गया क्वेश्चन, सेकंड को मार्क कर लो। रिसोर्स पार्टीशनिंग अगर आप यहाँ स्क्रीनशॉट में देखो तो यही लिखवा रखा है, रिसोर्स शेयरिंग और रिसोर्स पार्टीशनिंग एक ही मतलब होता है, और एकदम स्टेटमेंट टू स्टेटमेंट अपना आंसर मैच कर गया है। और ये 35 क्वेश्चन भी इसी क्लास का क्वेश्चन है, इस क्लास का नहीं है, सॉरी इस क्लास का नहीं है, ये 9 अगस्त का है, 9 अगस्त का एक दिन पहले का ही तो है, 9 अगस्त का है। और इस चैप्टर को मेरे को स्क्रीनशॉट भैया बहुत समय लग रहा था इसको ढूँढने में, तो आप क्या करोगे डायरेक्ट इस क्लास को देख लेना चाहे, इसका आंसर हो जाएगा प्लस और जीरो। ठीक है, अगर आप देखोगे तो आपको एमेंसलिज्म मिल जाएगा, आपका सेम चैप्टर का रिवीजन करवाया था मैंने तो आपको ये भी बताया था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 28 देखिए। देखिए एकदम स्ट्रेट, अगर आप यहाँ पर देखोगे ना तो आपको मजा आ जाएगा ये स्क्रीनशॉट देखते हुए। आपको इस स्क्रीनशॉट में दिखाई दे रहा है फेबेसिया लिखा हुआ है, ठीक है, फेबेसिया दिखा, अ, सोलनेसिया भी दिखाई दे रहा होगा, और यहाँ पर आगे लिखा है may remain viable for several month, है ना, यही स्टेटमेंट लिखी हुई है, सेम स्टेटमेंट आपकी क्वेश्चन आई है।
In some members of which of the following pair of families pollen grain retain their viability for months. लिखा है ना वाइबिलिटी फॉर मंथ किस फैमिली में होती है, यहाँ पर फैमिली के नाम दे रखे हैं और मैंने आपको यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखा है फेबेसिया और सोलोनेसिया का। सोलोनेसिया दे रखा है यहाँ पर, फेबेसिया दे ही नहीं रखा, एक ही ऑप्शन में सोलोनेसिया है, मतलब फोर्थ ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। सिंपल सी बात है, अपना आ गया सोलोनेसिया। तो मैंने आपको ये, अगर आप क्लास देखोगे तो आपको याद आ जाएगा, ठीक है बेटा, क्लास देख लेना। चलिए बाकी स्क्रीनशॉट देखिए, पूरा आपको एक स्क्रीन पे बड़ा सा दिखाई दे दिया। यहाँ पर फेबेसिया लिखा हुआ है और सोलोनेसिया, और ऑप्शन में आपको सोलोनेसिया दे रखा है, ठीक है, और लिख रखी है पूरी की पूरी स्टेटमेंट। चलो अब आ जाओ यहाँ पर, और यहाँ पर टेलीग्राम का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मैंने आपको टेलीग्राम पे बहुत सारी पीडीएफ दी है और इस क्वेश्चन की पीडीएफ आंसर सिर्फ दो पेजेस की पीडीएफ आपको उपलब्ध करवाई थी और बोला था स्मूथ मसल, कार्डियक मसल और स्केलेटल मसल बहुत ही टुच्चा क्वेश्चन है जो पेपर में आता है, इसको पक्का एक नजर मार लेना, सिर्फ एक ही नजर मारनी है आप सभी को, और वही क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। देख लो आप क्वेश्चन, क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं एक बार। Which of the following statement wrongly represent the nature of smooth muscles? तो यहाँ पर ऊपर की जितनी भी स्टेटमेंट दे रखी है सारी की सारी सही है। अगर आप देखोगे यहाँ से क्वेश्चन से मार्क करोगे तो यहाँ पर स्मूथ मसल्स के बारे में मैंने दे रखा है, वॉल्स ऑफ स्टोमक में पाया जाता है और साथ में वॉलेंट्री। देखिए स्टोमक में पाया जाता है, समझ तो आ रहा है ना, अंदर पाया जाता है, अपने शरीर के अंदर अंगों में पाया जाता है, ठीक है। और भैया बहुत बच्चों के 600-600 मार्क्स आए हैं जो क्लास से पढ़ के गए हैं, और बायो का पेपर तो शानदार गया है। 340 मार्क्स, 300 मार्क्स तो मैं आपको तब कह रही थी कि हमारी 3 दिन की क्लास और 1 महीने की क्लास अगर आपने ली हो, 340, 350 मार्क्स आराम से, 360 मार्क्स से अपनी क्लास में से, अपनी क्लास में से एकदम मैं आपको 110% श्योरिटी के साथ कह रही हूँ। चलिए भैया आंसर क्या होगा तो देख लो, आपका फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही है। यहाँ पर अगर आप देखोगे वॉलेंट्री, यहाँ पर इनवॉलेंट्री होता है बेटा, यह भी ध्यान रखना, करेक्ट मैच वैसे उसने बोला था। तो भैया आपका यहाँ पर ये भी स्टेटमेंट सही होगी, नो स्टायरेशन। अगर आप देखो मैंने यहाँ पर लिखा था स्मूथ मसल्स इनवॉलेंट्री होता है, अनस्ट्राइटेड और अरेखीय पेशी होती है आपकी स्मूथ मसल्स। यही स्टेटमेंट आपके तीनों दे रखी है, बची है सिर्फ एक स्टेटमेंट जो आपकी फोर्थ आपकी सही हो गई। अब आइए जरा क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए अब शानदार तरीके से। क्वेश्चन नंबर 30, ये तीस थर्टीथवा क्वेश्चन है जो हमारा एकदम मैच किया है। Chronic auto immune disorder affecting न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। बोले वो कौन सा रोग है जो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को अफेक्ट करता है और weakening and paralysis of skeletal muscles होते हैं। सेम क्वेश्चन मैंने आपको 9 सितंबर का क्वेश्चन है बेटा, ये ध्यान से देख लो आपका 9 सितंबर का क्वेश्चन अगर आप देखोगे, आपका 9 सितंबर का क्वेश्चन है। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने दो, यहाँ पर आपको दो बार ये क्वेश्चन करवाया है, तो आप देख लो यहाँ पर न्यूरोमस्कुलर जंक्शन मैंने आपको लिखवाया भी था कि भैया आपका जो मायस्थीनिया ग्रेविस होता है ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जो इनहिबिट करता है स्लाइडिंग ऑफ मायोसिन फिलामेंट, और ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का डिसऑर्डर होता है। सेम क्वेश्चन आपसे पूछा है, तो इसका आंसर होगा फोर्थ मायस्थीनिया ग्रेविस। एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन 9 सितंबर की क्लास से जो आपकी मॉक टेस्ट मैंने ली थी और 12 को पेपर था, ठीक है बेटा। तो आप ध्यान रखिएगा ये सारे क्वेश्चन अपनी क्लास से हैं। थर्टी फर्स्ट देखिए पर्सन विद, देखिए ये तो एकदम क्वेश्चन भी एग्जैक्टली सिमिलर है, अगर आप क्वेश्चन देखोगे तो एग्जैक्टली सिमिलर है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 31 अगर आप देखो तो ये तो एग्जैक्टली सिमिलर क्वेश्चन है, मैं पढ़ के दिखा देती हूँ, इसका आंसर आप देख लीजिएगा, मैं आपको पीडीएफ में आंसर दे दूंगी। Person with blood group AB is considered as universal recipient because he has. Same question AB के ऊपर ही दिए, दे रखा है। Person with AB blood group are called as universal recipient, this is due to. ठीक है, same question exactly same line है, लाइन भी अलग नहीं है क्वेश्चन की। अब तो देखिए यहाँ पर absence of antibodies anti A and anti B, यही सही उत्तर होगा। इसका भी देख लो भैया, यहाँ पर मार्क नहीं किया मैंने तो, लेकिन आप देख लीजिए both A and B antibodies भैया प्लाज्मा में नहीं होगी, तभी इसमें आपका क्या होगा, तभी आपका भैया इसका भी ए ऑप्शन सही है, इसका भी ए ऑप्शन सही है, मतलब एकदम सही अपना मैच किया गया क्वेश्चन है। ठीक है, क्लास देख लेना आप चाहे। और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए आप सभी, the fruit fly has 8 chromosome. कब करवाया था ये क्वेश्चन? 11 सितंबर को ये क्वेश्चन करवाया। वहां पर आपको एक जीव का नाम दिया है और यहाँ पर आपको किसी का जीव का नाम नहीं दिया है। डायरेक्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन एकदम सेम है। यहाँ पर आप क्वेश्चन पढ़ लो चाहे, एग्जैक्टली सेम क्वेश्चन। ऐसा भी नहीं है कि मियोसिस के बारे में पूछा है आपके पेपर में और मैंने आपको माइटोसिस करवाया हो। सेम क्वेश्चन, क्वेश्चन को पढ़िए एग्जैक्टली एकदम अंधाधुंध तरीके से सेम क्वेश्चन है। देखिए पढ़िए, the fruit fly has 8 chromosome, 8 chromosome है भैया फ्रूट फ्लाई के अंदर। ड्यूरिंग इंटरफेज, इंटरफेज में उसके पास 8 क्रोमोसोम थे, यही क्वेश्चन में बोला है।
Of mitosis if the number of chromosome at G one phase is eight. बोला अगर उसके जी वन फ़ेज़ में आठ क्रोमोसोम थे तो उसके एस फ़ेज़ में कितने क्रोमोसोम होंगे? यही क्वेश्चन आपका यहाँ पर दे रखा है कि एक सेल है जिसमें मैं आपको नेक्स्ट पेज करके दिखा देती हूँ, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। इसमें आपको यहाँ पर दे रखा है कि चौदह क्रोमोसोम आपके इंटरफेज में है, तो बताओ आपके जी वन फ़ेज़, एस फ़ेज़ और एम फ़ेज़ में कितने होंगे? और उस क्वेश्चन में neet में पूछा है आठ क्रोमोसोम है। यहाँ पर मैंने आपसे पूछा है चौदह क्रोमोसोम है और neet ने पूछा है आठ क्रोमोसोम है और उसने ये बोला है ये जो आठ क्रोमोसोम है ये इंटरफेज में है, तो आप बताओ एस फ़ेज़ में कितने होंगे? भैया हमने एक दिन पहले ही ये क्वेश्चन किया था, मैंने आपको बताया था आपकी जो फेजेस होते हैं इंटरफेज के जी वन, एस, जी टू, सब में क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है, तो क्रोमोसोम का नंबर नहीं बदलेगा। तो सेम आपका यहाँ पर जैसे चौदह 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 यहाँ पर दिखाया है, सेम यहाँ पर आंसर क्या होगा, आठ होगा बेटा। सेम वही बेटा, थोड़ा सा आपका नंबर चेंज कर दिया, मुझे लगता है आठ कर दिया, ऐसे कर दिया थोड़ा सा, लेकिन एकदम सेम है, ठीक है बेटा, एकदम सेम है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे। अब इस क्वेश्चन को आप देखोगे तो ये क्वेश्चन भी मैंने आपका दस सितंबर को करवा रखा है, पर इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? मैंने यहाँ पर आपको सिर्फ एक का ही फ्लोरल फॉर्मूला दे रखा था, वो था फेबेसिया का। अगर आप इस क्वेश्चन से मार्क करोगे तो इस क्वेश्चन में मैंने आपको फेबेसिया का फ्लोरल फॉर्मूला दे रखा है। अगर आपने ये क्वेश्चन मेरे साथ किया है और आपको फेबेसिया का मेरे क्वेश्चन से ध्यान है तो आप आराम से इस क्वेश्चन को बना सकते हो। क्यों? क्योंकि फेबेसिया का मैंने आपको करवाया था परसेंटेज बाइसेक्सुअल फाइव, भैया कालेक्स होते हैं, corolla one plus two plus two, androecium nine plus one किसमें होता है? फेबेसिया में। देखिए मैच कीजिए कि भैया फेबेसिया का किससे मैच करोगे, ए ऑप्शन से मैच हो रहा है आपका, तो ए का थर्ड देखिए, ए का थर्ड सिर्फ एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें ए का थर्ड दे रखा है। आपके neet ने बहुत ही टुच्चे ऑप्शन दिए हैं इस बार, मतलब बिल्कुल आपको कंफ्यूज भी नहीं किया कि भैया कि थोड़ा बहुत भी कंफ्यूज कर दो बच्चों को, एकदम एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें थर्ड दे रखा है। अगर आपको मेरा क्वेश्चन ध्यान होगा ना, फेबेसिया का क्या फॉर्मूला, अगर आपने रिवाइज भी नहीं किया होगा, ठीक है, अपने से, लेकिन आपने मेरी क्लास में अगर वो क्वेश्चन देखा होगा तो आप डायरेक्ट इस क्वेश्चन को बना सकते हो। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे। थर्टी फोर आपका दे रखा है कॉकरोच के ऊपर। तो आपका ये जो क्वेश्चन दे रखा है इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ, सेकंड होगा। और ये क्वेश्चन मैंने आपको दो बार करवा रखा है, दो बार करवा रखा है। और ये क्वेश्चन मैंने, अगर आपका सबसे नियरेस्ट क्वेश्चन मैं देखूँगी ना कब करवाया था, तो नौ सितंबर को मैंने आपका ये करवाया था। और ये क्वेश्चन मैं आपको पहले भी करवा चुकी हूँ, ठीक है, नौ सितंबर को। और ये डायग्राम भी मैंने आपको दिया था और समझाया था। यहाँ पर अगर आप क्वेश्चन के हिसाब से जाओगे, मैच कर लीजिएगा, क्वेश्चन के हिसाब से जाओगे तो माल्फिजियन ट्यूब्यूल मिडगट और हिंडगट के बीच में होती है, लेकिन उसने हेपेटिक सीके के बारे में बोला है कि भैया ये होती है, इसीलिए वो स्टेटमेंट गलत होगी जो मैंने मार्क की थी। तो आप इस आंसर को डायरेक्ट मैच कर लेना। क्वेश्चन आपके सामने पूरा मैंने यहाँ पर दे रखा है, एनाल सर्की टेन पेयर्स स्पाइरेकल, यही ऑप्शन में आप अगर आप देखोगे दोनों लिंगों में दस व उदरखंड, तो भैया एकदम शानदार तरीके से आपका मैच होगा ये क्वेश्चन।
अब आ जाइए क्वेश्चन नेक्स्ट पे, ये कौन सा क्वेश्चन बनेगा अपना, ये क्वेश्चन अपना बनेगा 35। देखिए इसमें भी डायरेक्ट क्वेश्चन है आपका ये। देखिए यहाँ पर पूछा है कि वो मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक टेक्निक जो आपके डिजीज को देखने के लिए होती है, effective treatment of the disease के लिए कौन सी टेक्निक का यूज किया जाता है। सेम यही क्वेश्चन मैंने आपको मैच द फॉलोइंग करवाया है कि एलिसा जो है detection of pathogen, detection of pathogen based on antigen antibody reaction. Pathogen कौन होता है? रोगजनक जो डिजीज करता है। क्वेश्चन में यही पूछा है कि भैया डिजीज को चेक करने के लिए कौन सी टेक्निक लगेगी, आंसर क्या होगा? ELISA technique is the right answer. वही आंसर होगा बेटा। एक बच्चे का question paper है, उसने भी एकदम सही लगा रखा है, बहुत ही बेहतरीन स्टूडेंट ने ये काम किया है। देखिए क्वेश्चन नंबर 36 देख लीजिए, ये भी एकदम सेम है, मेरी क्लास से पूछा गया है, ठीक है। ये आपकी थ्योरी 21 मई का क्वेश्चन है, वैसे थोड़ा सा लेट है, लेकिन ये है कि हमने ये क्वेश्चन आपका वैसे भी किया है, तो थ्योरी में आपका मैंने समझाया है, देख लीजिए। With regard to insulin, choose correct option. C peptide is not present in mature insulin. देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने यहाँ पर आपको पूरा इंसुलिन बना रखा है। अगर इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके दिखाऊं तो इसको डायग्राम में देख लो, चाहे आप, चलिए यहाँ पर चाहे डायग्राम में देख लो, इमेच्योर और प्रो इंसुलिन बोला है इसको, सी पेप्टाइड को यहाँ पर सी भी लिखा हुआ है, ये ए और बी पेप्टाइड है, सी को कट कर दिया तो ए और बी यहाँ पर आपका बचा है, ठीक है। क्या बचा है? ए और बी। तो यहाँ पर लिख रखा है कि तो प्रो इंसुलिन है, पी सी पेप्टाइड एकदम सही, यहाँ पर मैंने समझा भी रखा है आपको कि प्रो इंसुलिन को ही सी पेप्टाइड बोलते हैं। सारा मैंने आपको यहाँ पर बता रखा है, क्या मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत है आप सभी को? नहीं, ठीक है बेटा, देख लीजिएगा आप सभी, क्योंकि ये सब मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ स्क्रीनशॉट समेत, तो आप सभी के पास आ जाएगा। तो ये भी एग्जैक्टली अपने क्लास में से, मतलब ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं है जो हमने छोड़ दी हो और आपके पेपर में आ गई हो, ठीक है बेटा। तो मार्क कर लीजिएगा, आपको करेक्ट ऑप्शन का चयन करना है। सी भी आपका सही है, डी भी आपका, अगर आप मेरे डायग्राम के मतलब इस क्लास के स्क्रीनशॉट के हिसाब से देखोगे तो भैया ये भी सही है, ये मैंने आपको लिखवाया भी था, अगर आपको ध्यान हो डी और ए, तो भैया ये फोर्थ ऑप्शन इसका एकदम सही है, एकदम एग्जैक्टली सिमिलर आपका एक क्वेश्चन है। अब आ जाइए इस क्वेश्चन पे, ये भी आपका सेम, अगर आप बड़े ध्यान से इसके पीछे देखोगे ना क्या लिखा है, तो यहाँ पर लिखा है the RNA polymerase is the main enzyme involve in transcription. और भैया आपके आरएनए पॉलीमरेज को डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज बोला जाता है, ये भी नेक्स्ट लाइन में लिखा गया है। अगर आप इस स्क्रीनशॉट को देखोगे, ये अभी आपकी रिवीजन वाली क्लास है, ये भी आपकी कौन सी क्लास है? रिवीजन वाली। इसका बड़ा स्क्रीनशॉट नहीं दिया मैंने भैया, तो आपको पीडीएफ में देख लेना। सेम यही लाइन यहाँ पर दे रखी है भैया कि ट्रांसक्रिप्शन में आपका कौन सा एंजाइम होता है प्रोकैरियोट्स में, है ना। तो भैया क्या था हमारा, देख लो यहाँ से, चाहे स्क्रीनशॉट से, DNA dependent RNA polymerase, answer क्या होगा? DNA dependent RNA polymerase, third option आपका इसका सही होगा।
एकदम सही भैया, अपना ये भी स्टेटमेंट एकदम सही है। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 38 पे। The organelles that are included in the endomembrane system are. Endomembrane system कोई टफ है भैया, जिसके बाहर मेम्ब्रेन होती है उसको एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम कहा जाता है, जिसके बाहर झिल्ली होती है उसको भैया एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम बोला जाता है। यही क्वेश्चन मैंने आपका 11 सितंबर को, लेट नहीं है, 11 सितंबर को ये मैंने आपको क्वेश्चन करवाया। 11, आप देख लो कितने सारे क्वेश्चन 11 सितंबर से, और मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिया, ऐसा नहीं कि मैं हवा में बोल रही हूँ, स्क्रीनशॉट सहित मैंने यहाँ पर लिखवाया है कि इनमें से किसमें आपकी मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है, और बाकी आपको सारे ऑप्शन वो दे रखे हैं जिसमें मेम्ब्रेन होती है। ठीक है बेटा, तो क्वेश्चन के हिसाब से आपके राइबोसोम पे टिक है जिसके पास मेम्ब्रेन नहीं होती है। अगर आप मेरे इस क्वेश्चन, अगर आपने मेरा ये क्वेश्चन देखा है तो डायरेक्ट मार्क कर दो भैया, राइबोसोम वाला कट जाएंगे ऑप्शंस, ये भी कट जाएगा, तो बचेगा क्या, सिर्फ आपका थर्ड। और मैंने आपको ये भी बताया था रसधानी को वैक्यूल बोला, वैक्यूल बोला जाता है, वैक्यूल के बाहर टोनोप्लास्ट होती है। अगर आपको ध्यान हो क्लास का तो भैया ये आपको सारी बातें की थी आप सभी के साथ। आप देखिए question number 39, what is the role of RNA polymerase third in the process of transcription in eukaryote? यहाँ पर मैंने आपको तीनों के तीनों आरएनए पॉलीमरेज का स्क्रीनशॉट दिया है, ये भी छोटा ही आएगा, थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ, ठीक है, इसको बड़ा कर देती हूँ थोड़ा सा, जिससे आपको आप आराम से देख सकें कि भैया स्क्रीनशॉट में क्या लिखा है, कि आपको पता लग सके भैया अपनी क्लास में से आया हुआ है। देखिए यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट में दिखाई दे रहा होगा आरएनए पॉलीमरेज 1 लिखा है, 2 लिखा है, थर्ड लिखा है। आरएनए पॉलीमरेज थर्ड आपका टीआरएनए बनाता है, यही चीजें यहाँ पर लिख रखी है। और क्वेश्चन भी आपका कुछ यही पूछ रखा है, अगर आप डायरेक्ट क्वेश्चन देखोगे कि आपका आरएनए पॉलीमरेज बेटा क्या बनाता है, अगर आप डायरेक्ट देखोगे, और ये रिवीजन क्लास है, रेगुलर क्लास नहीं है जो आपकी सिलेबस वाली चलती है, दिस इज रिवीजन क्लास, जो मैंने आपको मेन मेन पॉइंट बताए थे और वही मेन पॉइंट पेपर में आए हैं। बहुत बड़ी बात है ये, बहुत बड़ी बात है, जिसने मेरे साथ अच्छे से पढ़ा है कहीं भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ट्रांसक्राइब टीआरएनए, एफएसआरएनए और एसएनआरएनए, मतलब एक ही ऑप्शन है ऐसा जिसमें टीआरएनए दे रखा है, और यही हमने समझा भी था भैया, टीआरएनए अंतरण आरएनए को ट्रांसक्राइब करता है आरएनए पॉलीमरेज थर्ड। अब आ जाइए भैया क्वेश्चन नंबर 40 पे। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको 11 सितंबर को करवाया था, अगर आपको ध्यान हो ये क्वेश्चन, क्वेश्चन देख लो, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ इसका 11। अच्छा ये वाला क्वेश्चन 11 सितंबर को नहीं था, तो ये क्वेश्चन कब करवाया था भैया, इसका नीचे का डेट छुप गया है, लेकिन ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था, ठीक है बेटा। तो ये क्वेश्चन के स्क्रीनशॉट हैं, अब यहाँ से देखेंगे भैया क्वेश्चन क्या करवाया था। अच्छा ये करवाया गया क्वेश्चन है आपका, मुझे लगता है ये क्वेश्चन आपका 3 सितंबर को करवाया गया था। यहाँ पर डेट देखिए बेटा, यहाँ पर डेट नहीं दिख रही है, आप क्लास चेक कर लेना, 3 सितंबर वाली आठवां क्वेश्चन है, ध्यान से देख लेना क्लास को। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या बोल रहे हैं। क्वेश्चन में बोला है कि भैया अगर आपका एक व्यक्ति को सिकल सेल एनीमिया है तो उसकी प्रोजेनी में कितनी परसेंटेज होगी जो आपकी हेट्रोजाइगस होगी। यही बोला ना, सॉरी नहीं, एक और क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। In a cross between a male and female both heterozygous for sickle cell anemia gene, what percentage of progeny will be disease? कितनी प्रोजेनी में डिजीज होगी। और सेम क्वेश्चन मैंने आपको 3 सितंबर को यहाँ पर तो आपको परसेंटेज में पूछा है, मैंने आपको क्या करवाया, अब देखो यहाँ से मैच करो अपने, अपने क्वेश्चन को, यहाँ पर मैच करो इस क्वेश्चन को। देखिए यहाँ पर मैंने आपको क्वेश्चन दे रखा है कि सही मिलान का चयन करें, और आपको फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है कि सिकल सेल एनीमिया, और इस क्वेश्चन का आंसर जो मैंने आपको करवाया था इसका आंसर था सिकल सेल एनीमिया। इस क्वेश्चन में था कि सिकल सेल एनीमिया एक ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट है जो क्रोमोसोम नंबर 11 पे। तो इस क्वेश्चन, अगर आपने ये क्वेश्चन किया तो आपको ये पता चल गया कि ये ऑटोसोमल मतलब सेक्स क्रोमोसोम के ऊपर नहीं होता ये रोग, मतलब एक ऑटोसोमल रोग है। यहाँ पर देखिए मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया था ये क्वेश्चन, यहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेन भी किया है H B S, H B का लेके यहाँ पर इसको मैं बड़ा कर देती हूँ, आप यहाँ से देख लो, यहीं से आपका आंसर भी आ जाएगा, इस आपका यहाँ से आंसर भी आ जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए ये क्या हो रहा है, रीस्टार्ट क्यों हो रहा है ये भैया, आपकी बोर्ड ने कर दी है कुछ गड़बड़। ठीक है, यहाँ पर कुछ गड़बड़ कर दिया आपके बोर्ड ने, यहीं पर हमें इसको मुझे लगता है जूम करना पड़ेगा, कुछ तो गड़बड़ कर दी इसने। देखिए मैं आपको ऐसे ही दिखा देती हूँ। अब मुझे आपका बोर्ड हो चुका है हैंग बेटा, एक मिनट थोड़ा सा वेट करेंगे, बोर्ड थोड़ा सा हैंग हो गया है तो इसको एक बार दोबारा से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे।
और रीसेट कर दो या इसे लोगों का करवा दो मैम खुद ही। अरे मैम ही कर देगी, मैम कर देगी।
जरा एक मिनट रुकिएगा, मैं एक बार इसको ठीक कर लेती हूँ, उसके बाद दोबारा से आपके साथ जुड़ती हूँ। थोड़ा सा एक मिनट के लिए आपका पोस्टर लगाया जाएगा, उसके बाद आपका दोबारा से इसी क्लास में जुड़िएगा, कहीं जाइएगा मत, ठीक है। चलिए
लगाओ। कर रहा हूँ मैं, तुम जाओ खाना खाओ। रीसेट।
साउंड है, चलिए ठीक है बेटा, एक बार दोबारा से शानदार तरीके से सभी जुड़ जाएँगे। सही हो गया भैया हमारा काम। चलिए तो एक बार सभी आ जाएँगे। यही क्वेश्चन हम देख रहे थे, है ना, यही क्वेश्चन देख रहे थे, थर्ड था इसका भैया, ये तो देख लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे थे हम, किसके ऊपर, इसके ऊपर। चलिए इसको जरा थोड़ा सा जूम करते हैं, ठीक है, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं तभी समझ में आएगा भैया। यहाँ पर देखिए, ये मैंने आपको सॉल्व, ये क्वेश्चन करवाया था, आपको सॉल्व करवाया है यहाँ पर आपका क्वेश्चन। तो यहाँ पर जब आप सॉल्यूशन देखोगे इस क्वेश्चन का, तो आपको यहाँ पर दिख रहा है H B S H B A. यहाँ पर मैंने आपको हेट्रोजाइगस कंडीशन ली है, दोनों नॉर्मल है। बोला है जो ये प्रोजेनी, यहाँ पर मैंने आपकी प्रोजेनी निकाली हुई है, तो यहाँ पर बोला है कि भैया आपकी जो प्रोजेनी आएगी उसमें से कितने परसेंटेज आपके डिजीज वाले होंगे। तो अगर ये एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, इसका मतलब ये है कि दोनों गुणसूत्रों पे आपकी इसकी रिसेसिव एलील आनी चाहिए, तभी ये रोग एक्सप्रेस होगा। तो भैया कौन सा देख लो यहाँ पर क्या होगा। अगर भैया आपका आंसर क्या हो जाएगा, अगर मैं इसको देखूं कि दोनों रिसेसिव में कौन सा होगा, तो आपका सिर्फ ये इसके मेरे शायद मेरे पीछे छुप गया वो H B S, H B S सिर्फ एक ही कंडीशन होगी जिसमें H B S, H B S आएगा, सिकल सेल एनीमिया वाला। मतलब कितने परसेंट प्रोजेनी होगी, ठीक है, कितने परसेंट होगी, मतलब वन बाय फोर। तो अगर मैं इसका हंड्रेड परसेंट परसेंटेज में निकालूं तो पच्चीस परसेंट। तो आंसर को मार्क कर दो पच्चीस। भैया बच्चे ने भी पच्चीस को मार्क किया गया, बच्चे ने भी शानदार अटेम्प्ट किया भैया क्वेश्चन। जिसका भी पेपर, जिस बच्चे ने मुझे ये पेपर दिया है उसने बहुत ही शानदार आंसर दिया है। 25% आपका इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए उसने भी सही मार्क किया गया है और उसने कैलकुलेट भी सही तरीके से किया है। अगर आपने क्लास ली होगी तो डायरेक्ट आंसर आपने दे दिया होगा, ठीक है बेटा। और यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन मैंने करवाया हुआ क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा इसकी लैंग्वेज चेंज है और एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। यहाँ पर, यहाँ पर आपके कई सारे क्वेश्चन बन रहे हैं। यहाँ तो भैया एक ही क्वेश्चन है, यहाँ पर थैलेसीमिया, हीमोफीलिया, फिनाइल कीटोनूरिया सब दिया है और क्रॉस भी करवा के बताइए आपको। तो भैया क्लास देख लो कितनी इंपॉर्टेंट होती है। अगर जो बच्चा छोड़ता है ना उसको समझ में आ गया होगा कि क्लास नहीं छोड़नी चाहिए। भैया रेगुलर और एकदम तरीके से क्लास को अटेंड करो। ये थोड़ा सा मैंने आपको बड़ा करके भी दिया था, है ना। चलिए अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन फोर्टी वन पे। Match list one with list two. यहाँ पर आपको मैच द फॉलोइंग दे रखा है और यहाँ पर मैंने आपको एक, एक क्वेश्चन यहाँ पर दे रखा है विदाउट मैच द फॉलोइंग। तो देख लेते हैं भैया, ये अपने क्वेश्चन किया था हमने 18 अगस्त को। 18 अगस्त को किया गया क्वेश्चन है। अपना क्वेश्चन देख लेते हैं। अपने क्वेश्चन में पूछा है कि tubectomy is done by, tubectomy और इसको अंडवाहिनी विच्छेदन भी कहा जाता है हिंदी में। अगर यहाँ पर लिखा होता है हिंदी में, देखिए लिखा हुआ है लेकिन आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, ठीक है, लेकिन इसको हिंदी में अंडवाहिनी विच्छेदन भी कहा जाता है। तो ऑप्शन दे रखे हैं फीमेल में होता है, मेल में, म्यूल में। तो मैंने आपको यहाँ पर डायग्राम बना के और यहाँ पर ऑप्शन को क्लिक करके दे रखा है कि भैया मादाओं में होता है और फेलोपियन ट्यूब कट की जाती है। ये मैंने आपका क्वेश्चन दे रखा है, अठारह अगस्त को आपको करवाया था। सेम क्वेश्चन अगर आपको ट्यूबक्टॉमी ही याद है और कुछ याद नहीं है तो यहाँ पर ट्यूबक्टॉमी को मैच करो किससे, आपकी फेलोपियन ट्यूब रिमूवल से। आप जरा ऑप्शन देखो, एक ही ऑप्शन आपकी नीट में दे रखा है जो थर्ड ऑप्शन होगा। इसको आप नीट के पेपर से डायरेक्ट मैच करना जो आपके पास पेपर रखा है, ठीक है, एकदम डायरेक्ट एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसमें डी का फोर्थ दे रखा है और पढ़ने की जरूरत जरूरत ही नहीं है आपको, ठीक है बेटा। तो देख लो इस तरीके से भैया अपनी क्लास से, मतलब मुझे अब मैं थक गई हूँ इतने क्वेश्चंस और साठ क्वेश्चन निकालना, मतलब आपके इस पीपीटी में अरेंज करना, बहुत बड़ा टास्क। मुझे अब ऐसा लग रहा है इतने क्वेश्चन फंसा दिए क्या यार। चलिए, तो मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती, इस बात को ध्यान रखना। कुछ बन जाओगे ना तो पूरी दुनिया आपके पीछे होगी, ठीक है। आप अभी दूसरों के पीछे भागते हो कि भैया हमें काम दे दो, हमें ये कर दो, हमें वो कर दो, हमारे लिए ये कर दो, हमें इतने पैसे दे दो, लेकिन आप जब कुछ बन जाओगे तो आप बहुतों के लिए एग्जाम्पल और इंस्पिरेशन का काम करोगे। और एक व्यक्ति पूरे के पूरे अपनी फैमिली को सुधारता है, इस बात को ध्यान रखना, अपने पूरे वंश को चेंज कर देता है। भैया हर जो बच्चा पैदा होता है ना, फिर वो अपने बड़े भाई बहन को देखता है, देखो भैया इस फैमिली में इसने इतना बड़ा काम किया था, हमें भी करना चाहिए, ये हमारे लिए एक मोटिवेशन है। समझ रहे हो इस बात को? तो अगर आपने अपनी फैमिली में कुछ करके दिखा दिया, कुछ बड़ा बन के दिखा दिया, तो आपकी पूरी फैमिली के लिए आप एक एग्जाम्पल की तरह हो जाओगे, ठीक है। याद रखना, जो इंसान इस वक्त कुछ नहीं करता ना, उनको गली के कुत्ते भी नहीं पूछते, गली के कुत्ते भी नहीं पूछते। और अगर आप कुछ कर जाओगे तो पूरी दुनिया आपको सलाम करेगी, फिर आपको किसी के अंदर झुकने की जरूरत नहीं है, दुनिया झुकेगी, ठीक है बेटा। और ये सिर्फ मेहनत से होता है, ये सिर्फ कोशिश से होता है। अगर आज मैं आपके सामने यहाँ पर खड़ी हूँ और इतने क्वेश्चन डिस्कस कर रही हूँ तो ये हमारी मेहनत है, ठीक है। आपकी लगन है, जितनी लगन आपने पढ़ने में दिखाई है और जो मेरी मेहनत है, क्योंकि मेरे मन में भी था कि भैया इस बार तो पूरा का पूरा नीट का पेपर मुझे फंसाना है अपनी क्लास में से, और पूरा का पूरा पूरा पेपर मैंने फंसा के दिखाया है। तो ये मेरी मेहनत है और आपकी मेहनत भी आपको जब रिजल्ट आएगा तो आपको नजर में आएगी। और जिन भी बच्चों का, ठीक है, बहुत शानदार आया है, जिनकी भी बच्चों का पेपर बहुत अच्छा गया, वो बहुत ही बड़ा, बहुत ही बढ़िया है। जी बेटा, जी बेटा, ओके। यहाँ पर देखिए बेटा, ठीक है, ट्यूबेक्टॉमी, और यहाँ पर हिंदी में भी मैंने आपको ये स्क्रीनशॉट के साथ एक्सप्लेन किया था। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन शानदार है, बहुत बच्चों को याद आ जाएगा। Sphincter of Oddi is represent is present at, sphincter of Oddi, मैंने आपको क्लास में समझाया था कि भैया ऑडी गाड़ी है, कहां पर खड़ी है, आपकी इंटेस्टाइन में खड़ी है। इस तरीके से एक एग्जांपल के साथ मैंने आपको समझाया था कि भैया स्फिंक्टर ऑफ ऑडी एक ऑडी है, कौन गाड़ी का नाम से समझाया था अगर आपको याद हो। सेम क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर करवाया गया है और ये क्वेश्चन आपका सुपर थर्टी क्वेश्चन जब मैंने यहाँ पर पोस्टमार्टम चलाया था, अगर आपको क्लास ध्यान हो, सुपर थर्टी क्वेश्चन क्लास में मैंने आपको ये क्या करवाया करवाया। देखिए क्वेश्चन पढ़ते हैं भैया क्या बोला है, अपना क्वेश्चन देखते हैं। In human being sphincter of Oddi is situated in, आपके नीट ने दिया है इज प्रेजेंट एट, और मैंने अपने क्वेश्चन में लिखा है इज सिचुएटेड एट। क्या कोई फर्क है क्वेश्चन में? बिल्कुल फर्क नहीं है। In human being sphincter of Oddi is situated at, अपना आंसर देख लेते हैं, एम्प्यूला ऑफ वेटर। और जरा इसका देख लेते हैं, यहाँ पर मैंने आपको डायग्राम के साथ समझाया भी है कि भैया हमारी पेनक्रियाज और ये जो डिओडेनम होती है, यहाँ पर आपका ये स्फिंक्टर होता है, ओडी होती है। तो भैया हिपैटोपेनक्रियाटिक डक्ट एंड डिओडेनम देखोगे तो ये आपका सही उत्तर होगा से स्टोमक आता है, अमाशय में नहीं होता भैया, काट दो। इलियोसीकल, ये आपका सीकम को बता रखा है, ये भी गलत हो जाएगा। Junction of jejunum and duodenum का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता भैया, पेनक्रियाज बना रखा है, अगर आप देखो मैंने आपको समझा रखा है यहाँ पर बना के और बताया भी था, जहां पर आपकी पेनक्रियाज खुलती है ड्यूोडेनम में, वहां पर एक ऑडी गाड़ी खड़ी होती है, इस तरीके से समझाया था अगर ध्यान होगा तो, ठीक है बेटा। और अभी हमने प्रैक्टिस किया, आंसर भी देख लो, बहुत ही शानदार है भैया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन, ये भी 10 सितंबर को करवाया गया क्वेश्चन है, अभी हाल ही में कोई लेट क्वेश्चन नहीं है, 10 सितंबर का क्वेश्चन है, 12 सितंबर को आप सभी को पता है आपका पेपर था। देखिए क्वेश्चन में क्या बोला है, आपका नीट का क्वेश्चन देख लेते हैं। बोला if adenine make 30% of DNA, what will be the percentage of thymine, guanine and cytosine. और मैंने क्या लिखा है, नंबर में चेंज है, क्वेश्चन एकदम सेम है। If in a DNA molecule the percentage of adenine is 28%, adenine का अमाउंट दिया है, यहाँ पर भी एडेनिन का अमाउंट दिया है, यहाँ पर 30% दिया है, मैंने 28% दिया है बस। और इसने पूछा है कि भैया आप साइटोसिन और थाइमीन का अमाउंट बताओ, तो यहाँ पर मैंने आपको पूरा सॉल्व करके बताया था कि भैया जितना एडेनिन होगा उतना ही थाइमीन होगा, मतलब 28 28 तो मार्क कर दो क्या 28 वाला, और फिर 28 28 को प्लस करोगे तो जो रिजल्ट आएगा उसको 100 में से माइनस कर देना, उसका हाफ कर देना, फिर आपका साइटोसिन आ जाएगा। सेम यहाँ पर ये है, अगर 30% आपका एडेनिन दे रखा है तो थाइमीन भी कितना होगा, 30 होगा। तो भैया एक ही ऑप्शन है जिसमें 30 दे रखा है, आगे कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको भैया, ठीक है, आगे जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको कैलकुलेट करने की, क्योंकि ऑप्शन ही एक दे रखा है। तो बहुत ही इजी ऑप्शन दे रखे हैं इस बार तो नीट ने मजे ही लगा दी मुझे लग रहा है आपके। चलिए क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरा स्क्रीनशॉट बड़ा करके दिया है मैंने, बहुत ही बड़ा स्क्रीनशॉट। 10 सितंबर को क्लास है, क्लास नंबर भी देख लो, क्वेश्चन नंबर देख लो, और एकदम टाइमर के साथ आपकी प्रैक्टिस करवाई थी। बता दो भैया कहीं और आपकी टाइमर के साथ प्रैक्टिस होती हो? ऑफलाइन कोचिंग सेंटर में टाइमर दिया जाता है क्या आपको? 90 और 20 मिनट 30 सेकंड में मैंने आपको टाइम दिया था आपके आंसर्स के लिए, एकदम आंसर्स के साथ भैया, क्वेश्चन एकदम सेम है आपका, ठीक है बेटा, बस वैल्यू में चेंज है, 28% वहां 30% बस। चलिए क्वेश्चन नंबर 44, एक और क्वेश्चन यहाँ पर आया आप सभी का, स्फिंक्टर, अच्छा वो सेम ही क्वेश्चन रिपीट हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए आपका अब क्या बोला है, Which enzyme is responsible for the conversion of inactive, inactive fibrinogen to fibrin है बेटा, ये फिब्रिना नहीं है, फिब्रिन। थ्रोम्बोसाइट, थ्रोम्बिन, रेनिन या फिर इपाइन फ्राइन।
तो यहाँ पर आपका सेम क्वेश्चन मैंने करवा रखा है। कब करवाया था? 26 जून को आपका मैराथन क्लास ली थी मैंने एक, उसमें आपको 26 जून को सेम यही क्वेश्चन करवाया। देख लो भैया क्वेश्चन क्या है। यहाँ पर आपको ए फिल करना है, आपको बी फिल करना है और आपको सी फिल करना है, यही फिल करना है। यहाँ पर बी में यहाँ पर दिखा रखा है, अगर आपको उसको स्क्रीनशॉट बड़ा करके दिखाऊं तो यहाँ देख लो, चाहे आप ये आप स्क्रीनशॉट देख रहे हो, यहाँ पर आपका बी आपसे पूछा है क्वेश्चन में ए बी और सी बताओ। बी आपका एक पदार्थ है, उसको सी में परिवर्तित मतलब फिब्रिन में परिवर्तित करता है, ये सी क्या होगा? तो ये आंसर अगर आप देख रहे हो तो फिब्रिनोजन आपका सी होगा और बी आपका थ्रोम्बिन होगा। मतलब आपका जो आंसर होना चाहिए बी थ्रोम्बिन और आपका सी, ये तो आपका ये होना चाहिए आपका सी ऑप्शन, नहीं आपका प्रोथ्रोम्बिन, ये होना चाहिए आपका फोर्थ ऑप्शन। सेम आपका इसी क्वेश्चन में बोल रखा है कि फिब्रिनोजन को, ये जो आपको सी आपने ये क्वेश्चन किया है ना, बस थोड़ा सा अलग है, मतलब एक हमने फ्लो चार्ट की फॉर्म में किया, उसने डायरेक्ट दे दिया है, क्वेश्चन वही है, क्वेश्चन में कुछ अंतर तो नहीं है। फिब्रिनोजन को फिब्रिन में कौन परिवर्तित करता है? तो फिब्रिन परिवर्तित, सॉरी थ्रोम्बिन परिवर्तित करता है, यही यहाँ पर लिख रखा है, यही क्वेश्चन है हमारा, हमने किया भी है इस क्वेश्चन को। तो भैया फोर्थ ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा, देख लो भैया, ठीक है। क्वेश्चन आप 26 जून को ये भैया क्लास ली थी, जाके क्लास देख लेना, छठा क्वेश्चन है आपका। चलिए क्वेश्चन नंबर 46 देख लो क्या बोल रहा है। 46 क्वेश्चन अपने NEET के पेपर में आए तो तुम देख लो, अभी तक 46 है, अभी तो 60 और बचे हुए हैं, 60 टोटल है आपके। देख लो, select the favourable condition required for the formation of oxy haemoglobin. Oxy haemoglobin के लिए कौन सी कंडीशन चाहिए होती है? इसी क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा के यहाँ पर मैंने दिया है कि भैया the oxygen haemoglobin dissociation curve will show right shift. Right shift, अगर आपको ये ग्राफ ध्यान है तो आपको याद होगा कि अगर राइट शिफ्ट अगर आपका इस तरफ ग्राफ बढ़ते हैं तो एफिनिटी आपकी कम हो जाती है, मतलब आपकी जो ऑक्सो हीमोग्लोबिन है वो डिसोशिएट हो जाती है, ऑक्सीजन और हीमोग्लोबिन डिसोशिएट हो जाता है जब राइट साइड में जाता है। तो इसने राइट साइड की कंडीशन पूछी हुई है, आपको इसकी अपोजिट कंडीशन देनी है। यहाँ पर मैंने आपको दे भी रखा है कि एल्वियोलाई में कैसी कंडीशन होगी, पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन ज्यादा होगा। अगर आपको यहाँ पर बड़ा सा स्क्रीनशॉट दे रखा होगा तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा, मुझे ऐसा लगता है। चलिए यहाँ पर आपको दे रखा है, अगर आपको ये स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहा है तो इसमें देखिए मैंने यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि एल्वियोलाई में कैसी कंडीशन होनी चाहिए, हाई पार्शियल प्रेशर होना चाहिए ऑक्सीजन का, लो पार्शियल प्रेशर होना चाहिए कार्बन डाइऑक्साइड का, H plus की कंसंट्रेशन लो होनी चाहिए और पीएच ज्यादा होना चाहिए। कौन सा स्टेटमेंट मैच कर रहा है मुझे बताना, सेम क्वेश्चन वही पूछा है जो हमने करवाया है, कौन सा आंसर मैच कर रहा है बताना जरा। भैया इसका मैच कर रहा है आपका सेकंड, बच्चे ने बहुत सही मैच कर रखा है भैया, स्टूडेंट ने कमाल कर रखा है। Second option is the right answer, यही मैंने आपको यहाँ पर टाइप करवा के भी दिया है, सेम ही बात है।
ठीक है, सेकंड को मार्क कर लीजिए आप शानदार तरीके से। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये जो क्वेश्चन है इसका भैया ये मैंने आपको रिवाइज करवाई थी क्लास, अगर आपको ध्यान हो मैंने आपको ये क्लास रिवाइज करवाई थी, आपका क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस की क्लास थी, उसमें मैंने आपको एक स्क्रीनशॉट यहाँ पर दिया था। और अगर आपको दिखाई दे रहा होगा तो बहुत ही शानदार, नहीं दिखाई दे रहा तो कोई बात नहीं, बाद में पीडीएफ में देख लेना। यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि गटेशन होता है water loss in the liquid state. मैंने बोला था कि ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, गटेशन आपसे हमेशा पूछा जाता है पेपर में। लिक्विड फेज में वाटर का लॉस होने की प्रक्रिया को गटेशन कहा जाता है। सेम यही क्वेश्चन आपका neet के पेपर में आया हुआ है कि भैया गटेशन, सेम क्वेश्चन आया हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर डी तो दे ही नहीं रखा भैया, ये क्या कर रखा है, डी यहाँ पर सही दे रखा है, यहाँ पर कुछ गड़बड़ कर रखी है, मतलब यहाँ पर ऑप्शन में से डी कहाँ गया, गायब हो गया। भैया ये थोड़ा सा आपका क्वेश्चन में ना आप देखेंगे यहाँ पर डी आपका, यहाँ पर आपका टाइपिंग मिस्टेक है, यहाँ पर गटेशन होना चाहिए आपका, गटेशन होना चाहिए यहाँ पर आपका, ठीक है, वाटर लॉस टुवर्ड पोलर, और यहाँ पर आएगा मोर नहीं, यहाँ पर आपका इसका जो आंसर हो जाएगा बेटा डी का वो होना चाहिए थर्ड वैसे, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा सा देखो, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ कर रखी है इसने, तो आपका ये फोर्थ ऑप्शन होता है। यहाँ पर अगर मैं हिंदी में देख लूँ, हिंदी में सही दे रखा है आपका, हिंदी में आपका सही क्वेश्चन दे रखा है, थोड़ा सा यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, ये गटेशन करके दे रखा है, गटेशन है ये आपका। थर्ड दे रखा है तरल चरण में पानी की कमी, मतलब पानी का लॉस होता है, थोड़ा सा स्टेटमेंट में यहाँ पर गड़बड़ कर रखी है। वाटर का लॉस होता है in the liquid phase guttation, ये आपका थर्ड ऑप्शन है। अगर आप अपने neet का पेपर है आपके पास तो खोलिए इस क्वेश्चन पेपर को और देखिए, फोर्थ का आपका थर्ड से मैच किया जाएगा, मतलब दो ऑप्शन में थर्ड है, मतलब एक और देखना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर सतह तनाव और सरफेस टेंशन देखोगे तो सरफेस टेंशन होता है कि आपके तरल चरण में अधिक आकर्षण, आपके वेपर फेज में ज्यादा अट्रैक्शन होती है, तो फर्स्ट ऑप्शन आपको मैच करोगे आप किससे, सी का फर्स्ट होगा। तो सी का फर्स्ट कहाँ पर है भैया, सी का फर्स्ट सेकंड ऑप्शन में, तो आपका इसका जो उत्तर होगा वह सेकंड सही हो जाएगा। ठीक है बेटा, इसको आप अपने neet के पेपर में देख लेना, यहाँ पर थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक है इस क्वेश्चन में। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट. आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट निकालनी है। ये क्वेश्चन मैंने आपको 10 सितंबर को करवाया है, अगर आपको क्वेश्चन ध्यान है तो भैया ये क्वेश्चन मैंने आपको करवाया है। इस क्वेश्चन से यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा है आपका, इसका आंसर आपका जो हो जाएगा वो होगा ड्रग रिसन। आपकी जो रिसन होती है, अगर आपको याद हो तो रिसन आपकी भैया ड्रग नहीं होती, आपका टॉक्सिन होता है। और मैंने आपको ये क्वेश्चन करवाते वक्त ये सारी चीजें जो आपको ये ऑप्शंस दे रखे हैं, इन सारे ऑप्शंस को एक्सप्लेन किया था, तो डायरेक्ट आपका क्वेश्चन यहाँ से बनता है। मुझे पूरा ध्यान है, अगर आप क्वेश्चन देखना है तो देख लेना जाके, 10 सितंबर 36 क्वेश्चन है, जाके चेक जरूर कर लीजिएगा इस क्वेश्चन को।
अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका वही यूनिट मेम्ब्रेन का है कि किसके बाहर झिल्ली होती है आपका, मैंने neet का पे, पेज दे के यहाँ पर दे रखा है, तो बहुत ही शानदार तरीके से मैच कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन डायरेक्ट ही मैंने आपको यहाँ पर दे रखा है। तो ये क्वेश्चन हमने 11 सितंबर को किया था, जो आपका neet का ये पूछा गया, आप देख लो 11 सितंबर, 9 सितंबर से बहुत सारे क्वेश्चन है बेटा। तो ये जो क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए लिस्ट वन और लिस्ट टू दे रखी है यहाँ पर आपको। मैंने जो आपको क्वेश्चन दे रखा है वो ये है कि स्पिंडल फाइबर अराइज फ्रॉम, कहाँ से अराइज होता है, सेंट्रियोल, सेंट्रोमियर, न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया। तो अगर आप यहाँ पर मेरे को देख रहे हो तो मैं यहाँ पर पॉइंट कर रही हूँ सेंट्रोमियर की तरफ। मैंने आपको इस क्वेश्चन में सेंट्रोमियर को एक्सप्लेन किया था, अगर आपको ध्यान हो। 11 सितंबर का है, ज्यादा दिनों का क्वेश्चन नहीं है, ठीक है बेटा। जो बच्चे नए जुड़ेंगे अपनी क्लास से वो जान लीजिए, जो भी बच्चे इस क्लास को देख रहे हैं पूरा जोश आप में होना चाहिए कि भैया आपके पास एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपकी इतनी सहायता करता है, जो आपको फ्री में सब कुछ दे रहा है, और वो भी neet की कोचिंग जहां पर आप डेढ़ पता नहीं कितने कितने पैसे देके चार चार लाख में आप एडमिशन लेते हो कोचिंग सेंटर में, और भैया वहां पर भी सिलेक्शन का कोई मतलब नहीं बनता। मैंने आपको PROOF के साथ, अगर कोई कोचिंग सेंटर आपको PROOF के साथ दिखा दे तो बात बताना भैया मुझे। फिर आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर पूरा क्वेश्चन सेंट्रोमियर मैंने आपको इस क्वेश्चन में समझाया था कि सेंट्रोमियर और ऑप्शन भी दे रखा है। सेंट्रोमियर आपका प्राइमरी कॉन्स्ट्रिक्शन होता है जो आपका दो क्रोमेटिड्स जहां पर जुड़ते हैं, यही बताया था, यही ऑप्शन में आपका दे भी रखा है। अगर आप देखेंगे तो सी का फर्स्ट दे रखा है, एक ही ऑप्शन एक ऐसा है जिसका सी का फर्स्ट दे रखा है। अगर आपने ये क्वेश्चन पढ़ा होगा, एक भी अगर आपको आता होगा तो आप इसका आंसर एकदम सही करके आओगे, क्योंकि इसके क्वेश्चन में ही बेटा एक ही ऑप्शन ऐसा दे रखा है जिसमें सी का फर्स्ट है, ठीक है। उसके अलावा अगर आपको नहीं भी पता है तो भी चलेगा, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपका फोर्थ ऑप्शन जो है उसका ए का थर्ड, यहाँ पर सी का फर्स्ट दे रखा है। अगर आप यहाँ पर मैच करोगे सी का फर्स्ट दे रखा है, मैच कर लीजिएगा। अब आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन में, मैच द फॉलोइंग। अगर आप इस क्वेश्चन को देखोगे तो यहाँ पर देखो, मैंने यहाँ पर डायरेक्ट आपका मैच एक बच्चे का question paper है, ठीक है, शानदार तरीके से भैया उसने सही कर रखा है और मैंने यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन समझा भी रखा है, ठीक है। क्वेश्चन देख लीजिए, मैंने आपको पूरा एडेप्टिव रेडिएशन, कन्वर्जेंट एवोल्यूशन सब किया था इस दिन, हमने डाइवर्जेंट एवोल्यूशन यही किया था। इंडस्ट्रियल मेलानिज्म को आप एंथ्रोपोजेनिक भी बोल सकते हो, जो यहाँ पर आपको लास्ट ऑप्शन दिया है, बस थोड़ा सा ऑप्शन में चेंज है, बाकी सारा का सारा सेम क्वेश्चन है, ठीक है। अब भैया convergent evolution wings of butterfly और बर्ड्स में होती है, अगर आपको ध्यान हो। एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी और इंडस्ट्रियल मेलानिज्म अगर बात करें तो एक ही चीज है कि भैया इंडस्ट्री की वजह से कुछ गड़बड़ हो गई, केमिकल्स रिलीज हुए, कुछ गड़बड़ हो गई। यहाँ पर एंथ्रोपोजेनिक मतलब होता है कि ह्यूमन की एक्टिविटीज की वजह से यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई, तो यहाँ पर दे रखा है आपका फर्स्ट ऑप्शन इसका, तो अगर आप मैच करोगे तो सेकंड इसका सही उत्तर होगा।
ठीक है बेटा, तो शानदार तरीके से हमारा ये सही उत्तर है। चलिए अब आगे बढ़ जाएं इसी क्वेश्चन के साथ, आप बिल्कुल देख लीजिएगा। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, शानदार question 52 question. During muscular contraction which of the following event occur? बोले मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के दौरान कौन सा इवेंट होता है। अगर आप इस क्वेश्चन मेरे स्क्रीनशॉट को देखोगे, 14 अगस्त को करवाया गया क्वेश्चन है। कब करवाया था? 14 अगस्त को। मेरा क्वेश्चन पढ़ो क्या बोल रहे हैं, which of the following is correct for muscles contraction. और neet का क्वेश्चन देखो क्या बोला है, neet के क्वेश्चन में पूछा है ड्यूरिंग मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन क्या होता है, और सेम वही थोड़ा सा स्टेटमेंट में अगर देखो एक ही क्वेश्चन है, बस वहां पर बोला है कि क्या होता है और आपसे यही पूछा है विच ऑफ द फॉलोइंग, यहाँ पर करेक्ट पूछा है और वहां पूछा है क्या होता है मसल्स कॉन्ट्रैक्शन के दौरान, और ऑप्शंस भी सेम है अगर आप देखोगे। मेरे देख लो, shortening of actin filament, shortening of A H and I band, no change in A band. ये जो आपका सी ऑप्शन दे रखा है ना बेटा, ये जो आपका सी ऑप्शन यहीं पर गड़बड़ कर रखी है, यहीं पर गड़बड़ कर रखी है। अगर आप यहाँ पर देखोगे यहीं पर गड़बड़ कर रखी है, देख लो। मतलब कहने का मतलब आपका ये आंसर है आपका, ये यहाँ पर ए बैंड वाइडेंस। अगर आप इसके neet के पेपर में देखोगे तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ए बैंड वाइडेंस, ठीक है। और यही आपका अगर आप सही करेक्ट अगर आप देखोगे यहाँ पर तो एक ही स्टेटमेंट सही है, वो है आपकी no change in A band. एकदम अपोजिट क्वेश्चन है दोनों एक दूसरे से, एकदम अपोजिट क्वेश्चन है दोनों एक दूसरे से। अगर आप देखोगे C option is the right answer, मतलब यहाँ पर भी सी ऑप्शन है, वहां पर भी सेम स्टेटमेंट में थोड़ा सा स्टेटमेंट अलग दे रखी है, बाकी पूरा क्वेश्चन सेम है आपका। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 53 पे। बोला है कि भैया आपके पार्चुरेशन के समय कौन सा, which of these is not an important component of initiation of parturition in human. अगर आप ये देखोगे तो मैंने आपको ये पूरा एनसीईआरटी से रिवाइज किया, आपके एनसीईआरटी की स्टेटमेंट अगर आप बड़े ध्यान से देखोगे, अगर आप बड़े ध्यान से देखोगे तो एनसीईआरटी की स्टेटमेंट है कि भैया ऑक्सीटोसिन, प्रोलैक्टिन और आपका प्रोस्टाग्लैंडिन, ये सारे ही आपके पार्चुरेशन में मदद करते हैं, सिर्फ बजाय एक के, वो है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन। ये आपका स्क्रीनशॉट देख लो, यहाँ पर दिया है, पूरा आपके तरीके से रिवाइज करवाया है, तो आप देख लो। Next question, which one of the following, ये तो मैंने आपको ना लिख के बताया था, अगर आपको ध्यान हो, लिख के मैंने आपको एक क्लास में इसको स्पेशली मैंने बोला था कि इसको कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूक्लियोसोम में से क्वेश्चन आता है, ऐसे इस तरीके से मैंने आपको बताया था। और देख लो दो बेसिक अमीनो एसिड मैंने यहाँ पर आपको लिखवाया भी है, लाइसिन आर्जिनिन होते हैं और पॉजिटिवली चार्ज होते हैं। और ये कब करवाया, सतारह 17 जुलाई को मैंने आपको ये रिवाइज करवाया है और यही क्वेश्चन सेम अगर आप देखोगे, यही पूछ, यही आपसे पूछा है, आपसे क्वेश्चन में बोला है कि गलत स्टेटमेंट को मार्क करना है। आप देखो हमने जो पढ़ा है इज स्लाइटली एसिडिक, सबसे पहली बात पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, जो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं वो बेसिक होते हैं, ये आप सभी को पता है। Histones are organise in 8 unit, rich in lysine और एर्जिनिन, यही मैंने आपको अभी दिखाया, मैंने आपको बोर्ड पे मैंने आपको जो रिवाइज करवाया यही लिखा है, लाइजिन और आर्जिनिन होता है और पॉजिटिवली चार्ज होता है। यही आपका ऑप्शन में ये स्टेटमेंट भी सही है, ये स्टेटमेंट भी सही, ये भी गलत कौन सी है, थर्ड, जो पॉजिटिवली चार्ज होते हैं वो बेसिक होते हैं। आपका डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा थर्ड। यही सेम आपको ये मैंने 17 जुलाई को आपका ये चैप्टर आपको रिवाइज करवाया था, अगर आपको ध्यान हो। नीचे पढ़ो, यहाँ पर तीन क्वेश्चन पक्का आएँगे, उस तीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपका न्यूक्लियोसोम का मैंने आपको बताया था कि न्यूक्लियोसोम में से क्वेश्चन पूछता है आपसे, ठीक है, तो वही क्वेश्चन आया है। आप देखो direct match the following, match the following, ये तो बिल्कुल भी अलग नहीं है क्वेश्चन। और कब करवाया, 9 सितंबर को करवाया। कब करवाया ये क्वेश्चन, 9 सितंबर को ये क्वेश्चन करवाया है। देख लो ज्यादा दूर नहीं है, 9 तारीख को ही करवाया है। Match list 1 with list 2, filariasis, ठीक है, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा देख लो, निमोनिया किससे मैच करोगे, सेम भैया, मुझे तो लगता है इसने ऑप्शन भी चेंज नहीं किया, एकदम ही सेम है। निमोनिया क्या होगा, Haemophilus influenza, pneumonia Haemophilus influenza. Amoebiasis दे रखा है ना, अप, अपन ने नहीं दे रखा है एमीबाइसिस। अब अपना किससे मैच करो, फिलारेसिस। फिलारेसिस क्या है, एंटेमीबा हिस्टोलिटिका, ये भी सही है भैया अपना तो। अब फिला सॉरी ये नहीं, वुशचेरिया बेनक्रॉफ्टी होगा, वुशचेरिया बेनक्रॉफ्टी होगा बेटा, मार्क कर लेना। एमीबाइसिस का ये होगा एंटेमीबा, आप देख लो ऑप्शन मैच हो जाएँगे। ए का थर्ड है भैया, ए का थर्ड है, एक ही ऑप्शन है जिसमें ए का थर्ड दे रखा है, बाद के देखने की जरूरत भी नहीं है हमें। तो एकदम डायरेक्ट मैच द फॉलोइंग, बस यहाँ पर थोड़ा सा रिंगवॉर्म अलग है, बाकी सब सेम है, बाकी सब सेम है, पूरा क्वेश्चन सेम है। चलिए अब आ जाते हैं, ये थोड़ा सा बड़ा बड़ा करके मैंने आपको दिया है इस क्वेश्चन को। 9 सितंबर का क्वेश्चन है, 12 को अपना पेपर था, ठीक है, ज्यादा दूर क्वेश्चन नहीं है। देख लो 56 क्वेश्चन कर लीजिए, ये भी मैंने आपको शानदार तरीके से करवाया था, अगर आपको ध्यान होगा तो। ये आपका स्क्रीनशॉट है, ये मैंने आपको क्वेश्चन भी करवाया था, साथ में क्वेश्चन के साथ में हमेशा मैं आपको कंटेंट देती हूँ। आपकी एनसीईआरटी के स्क्रीनशॉट में मैंने बताया था कि भैया आप, आपका जो स्कैप्यूला होता है वो ट्रायंगुलर बोन होता है, और मैंने मार्क भी किया था और बोला था इसको याद जरूर कर लेना, आपके इस चैप्टर में से गिने चुने ही क्वेश्चंस आते हैं। Scapula is a large triangular flat bone, देखिए स्टेटमेंट दे रखी है, मार्क कर रखा है, यही आपको यहाँ पर मैंने करवाया रखा है, यहाँ पर ध्यान से पढ़िए। फाइब्रस ज्वाइंट स्कल बोन्स में होती है, कार्टिलेजिनस ज्वाइंट आपकी वर्टिब्रा में होती है, यही चीज मैंने आपको रिवाइज करवाई है। और क्वेश्चन में लिखवाया था फ्लैट बोन, बताइए इसमें से कौन सी फ्लैट बोन है, और आंसर होगा इसका स्टर्नम की फ्लैट बोन आपकी स्टर्नम होती है। यही क्वेश्चन मैं आपको दे रखा है, आप मैच कर सकते हो आप, ये तो मैच द फॉलोइंग है। स्टर्नम क्या हो जाएगी? फ्लैट बोन, और आपकी स्कैप्यूला ट्रायंगुलर बोन, आप मैच कर सकते हो। ए का फोर्थ, एक ही ऑप्शन, एक ऐसा नहीं, दो ऑप्शन है जिसमें ए का फोर्थ है। सी का कर लो सेकंड, क्योंकि आपने क्वेश्चन भी कर रखा है, तो सी का सेकंड हो जाएगा, ए का फोर्थ, मतलब फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी इसकी सही आंसर हो जाएगा। अब आ जाइए 57 क्वेश्चन पे। 57 क्या बोल रहा है? Adenosine deaminase result into. अगर आपने यहाँ पर इस क्वेश्चन को आपने देखा, 5 सितंबर को मैंने आपका ये क्वेश्चन करवाया था और ये क्वेश्चन करवाते हुए कहा था कि जो एडिनोसाइन डीएमिनेज है वो आपका इम्यूनिटी रिलेटेड रोग करता है, आपकी प्रतिरक्षा तंत्र से संबंधित। अगर आपको मेरी बात लाइन याद हो, और ये क्वेश्चन भी मैंने आपको करवाया था, adenosine deaminase gene therapy, gene therapy का प्रयोग करके इस रोग को ठीक किया जाता है। और यही स्टेटमेंट यहाँ पर एडिनोसाइन डीएमिनेज से ही आपका क्वेश्चन है कि इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है, डिसफंक्शन ऑफ इम्यून सिस्टम। एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन है, आप कह सकते हैं हमने एक्स्ट्रा ही किया हुआ है यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन नंबर अगर आप 58 देखोगे तो वही सेम, ज्यादा डिफरेंट नहीं है। इसी एक क्वेश्चन में आपका ये भी क्वेश्चन बन रहा है। जैसे पीसीआर के तीन क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन के साथ तीन क्वेश्चन बन रहे हैं, वैसे ही इस क्वेश्चन के साथ भी आपका ये वाला बन रहा है। आपका क्वेश्चन दे रखा है which gene targeting involving gene amplification is attempted in individual tissue to treat disease. आपका एडिनोसाइन डीएमिनेज एक डिजीज है जिसको जीन थेरेपी से ठीक किया जाता है। क्वेश्चन में यही पूछा है कि वो, अ, रोग को किस थेरेपी से ठीक किया जाता है, तो आंसर है आपका जीन थेरेपी। सेम क्वेश्चन अगर आपने समझ लिया होगा ना एक क्वेश्चन में, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी इस भी क्वेश्चन में। और अभी 5 सितंबर को आपका ये क्वेश्चन मैंने करवाया था। अब क्वेश्चन नंबर 59 देखिए बहुत शानदार तरीके से, Which of the following secrete the hormone relaxin during later phase of pregnancy? ये भी मैंने आपको एनसीईआरटी से ही रिवाइज करवाया था। कुछ कुछ चैप्टर्स मैंने आपको 8 बजे की क्लास की एनसीईआरटी से रिवाइज करवाया था, और ये तो 11 बजे की क्लास में मैंने आपको सुबह करवाया था, अगर आपको ध्यान होगा तो। और बोला था एक भी क्लास मत छोड़ना, ना 8 बजे की, ना 11, ना 2 बजे की। देखिए स्टेटमेंट दे रखा है relaxin is secreted by ovary. भैया ओवरी में क्या होता है? ओवरी में आपका फॉलिकल होता है भैया, तो आंसर क्या होगा भैया? कॉर्पस ल्यूटियम कौन सिक्रीट करता है? कॉर्पस ल्यूटियम। ग्राफियन फॉलिकल का ऐसा कोई काम नहीं करता, ग्राफियन फॉलिकल तो रप्चर हो जाता है, तो भैया रिलैक्सिन तो सिक्रीट ही काम करेगा। कॉर्पस ल्यूटियम, तो इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए आपको सेकंड और थर्ड ऑप्शन में से। आपका एकदम ओवरी स्टेटमेंट दे रखा है आपकी एनसीईआरटी में, थोड़ा सा उसने एक कदम आगे पूछ लिया बस आपसे, बाकी भैया वही चीज है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 60 भी देख लो चाहे आप। During purification process for recombinant DNA technology, addition of chilled ethanol precipitate out.
ये इस इस मैकेनिज्म को, इस प्रक्रिया को स्पूलिंग कहा जाता है, अगर आपको ध्यान हो। ये क्वेश्चन मैंने आपको 20 जून को करवाया था, काफी पहले करवाया था। आपको स्पूलिंग करके मैंने क्वेश्चन पूछा है। इस क्लास में मेरे को याद है हमारी ये ऐसी क्लास थी जिसमें हमारे हाईएस्ट लाइव वॉचिंग गया था, मतलब अभी तक का सबसे हाईएस्ट, अभी तक तो हमारे 350 गए हैं हाईएस्ट, लेकिन 350 के अभी 380 हमारे हाईएस्ट गए हैं। लेकिन ये पहली क्लास थी, पहले हमारे बहुत कम बच्चे आते थे, 20-30 बच्चे आते थे। इस क्लास में हमारे 200 बच्चे पार हुए थे, मुझे याद है। ये इस, इस क्लास में, जिस क्लास में मैंने ये क्वेश्चन कराया था, मुझे याद है प्रॉपर तरीके से, अगर आपको ध्यान नहीं होगा तो भैया। तो भैया इस क्वेश्चन का आंसर बता दीजिए क्या होगा, डीएनए। देखिए इस पूरे मैकेनिज्म में भैया आपके स्पूलिंग में यही किया जाता है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है कलेक्शन ऑफ आइसोलेटेड डीएनए। तो अगर आपने ये क्वेश्चन मेरे साथ किया होगा तो मुझे नहीं लगता आपको कोई प्रॉब्लम हुई होगी इस क्वेश्चन में भी। अब आज ये क्वेश्चन नंबर 61, वैसे 60 क्वेश्चन मैंने आपको बोला था, 61 करवा दिए, कोई दिक्कत नहीं है। और भी क्वेश्चन है वैसे तो मेरे पास। प्लाज्मिड काफी ये बड़ा क्वेश्चन है तो इसको छोड़ ही देते हैं क्योंकि समय हो चुका है। ये मैं आपको जो मेरे अब 30 क्वेश्चन बचे हैं ना, 30 क्वेश्चन बचे हैं, इसमें से आपको अब ये क्वेश्चन जो है वो आपको नेक्स्ट क्लास में करवा दूंगी ये। लेकिन ये जो क्लास चलेगी अब सिर्फ बोर्ड पे चलेगी। अभी तो फिलहाल क्लास आपकी EXAMPUR के चैनल पे और आपकी टीचिंग क्लास चैनल पे भी चल रही है, लेकिन अब आपकी ये जो क्लास है बेटा वो सिर्फ आपकी बोर्ड पे चलेगी। तो जिसको भी ये क्लास लेनी होगी, हमारी बहुत शानदार तरीके से neet की तैयारी चलती है आपके EXAMPUR बोर्ड एग्जाम पर। तो जिसको भी फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो की क्लास लेनी होगी वो डायरेक्ट EXAMPUR बोर्ड एग्जाम पे हमारे साथ जुड़ जाइए। शानदार तरीके से आपकी तैयारी करवाई जा रही है। 60 क्वेश्चन neet के पेपर में एग्जैक्ट फंसना बड़ा ही मुश्किल होता है और मैंने आपको PROOF के साथ बताया है जो आपको थंबनेल पे लिखा है और जो मैंने आपसे वादा किया था ना विवेक सर और मैंने जो आपसे वादा किया था कि आपको फ्री में कोचिंग करवाई जाएगी और पूरे मार्क्स के साथ आपको फंसाया जाएगा पेपर में। अगर गारंटी है भैया कोई और मुझे इस, ऐसे इस तरीके से भैया PROOF दे दे तो क्या ही बात है। ठीक है बेटा, चलिए तो पूरे PROOF के साथ दिखाया तो मजे करिए। होप आप सभी का पेपर अच्छा गया होगा, शानदार आप सभी ने पेपर किया होगा। चलिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि किस किस बच्चों के कितने मार्क्स आए हैं बायो में, बायो का पेपर कैसा गया आप सभी का। चलिए इसी के साथ मैं क्लास को खत्म करती हूँ। 2022 का जो हमारा बैच है वो कल से शुरू हो जाएगा। क्लास इलेवेंथ, क्लास ट्वेल्थ और neet, ये तीन क्लासेस चलेंगी जैसी चलती हैं। टाइमिंग चेंज है, दो बजे neet की क्लासेस, पांच बजे आप सभी की क्लास ट्वेल्थ आपकी और आठ बजे आपकी, सॉरी पांच बजे आपकी क्लास इलेवेंथ और आठ बजे आपकी क्लास ट्वेल्थ चला करेगी। दो, पांच और आठ बजे अपना टाइम है। इसके अलावा केमिस्ट्री की भी चलेगी, फिजिक्स की भी और मैथ्स की भी चलती है। तो आप सभी टाइमिंग जरूर देख लेना, टाइम टेबल जरूर देख लेना। चले इसी के साथ मैं सेशन को समाप्त करती हूँ। आप सभी का क्लास में जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।